नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं Kurukshetra, मैं हूं SauravSharma। स्वागत है आपका। राहुल गांधी की यात्रा की इन दिनों बहुत चर्चा है, bharat jodo yatra। Rahul Gandhi बहुत से विषयों पर बात करते हैं। उनका कहना है देश महंगाई से, बेरोजगारी से त्रस्त है। वो निकले हैं यात्रा पर बीजेपी और आरएसएस की देश में फैलाई गई नफरत को कम करने के लिए। उनका यह भी कहना है कि यात्रा पॉलिटिकल यात्रा नहीं है, ना ये चुनावी यात्रा है, ये केवल भारत को एकजुट करने के लिए यात्रा निकाल रहे हैं। बीजेपी पलटवार करती है उनकी यात्रा पर। आपने देखा कभी उनकी कमीज की कीमत बताई जाती है, कभी वो किससे मिल रहे हैं वो विषय उठ जाता है। इस सब के बीच बीजेपी का कहना यह है कि राहुल गांधी की यात्रा से कुछ हासिल नहीं होगा, देश हकीकत जानता है, नरेंद्र मोदी पर पूरा भरोसा है और 2024 में नरेंद्र मोदी लौटेंगे, इसमें भी कोई शक नहीं है। बहरहाल किसके वादों में, किसके दावों में, किसके सवालों में कितना दम है, इसी पर आज बात करने के लिए स्टूडियो में बहुत खास मेहमान और हमारी जनता, हमारी ऑडियंस मौजूद है। मैं चाहूंगा आप स्वागत करें जोरदार तालियों के साथ सुप्रिया श्रीनेत जी कांग्रेस पार्टी से, गौरव भाटिया जी भारतीय जनता पार्टी से। आप दोनों का बहुत स्वागत है, हमारी ऑडियंस का बहुत स्वागत है। सुप्रिया जी, आपसे शुरुआत करना चाहते हैं। राहुल जी बहुत सारे विषय उठाते हैं, आप, आप पार्टी की तरफ से आप और आपके साथी लोग बहुत से विषय उठाते हैं, लेकिन एक ज्वलंत मुद्दा बताइए, आज देश के सामने राहुल गांधी को अगर उतरना पड़ा हजारों किलोमीटर की यात्रा करने के लिए, तो ये पार्टी की जो स्थिति है उसे सुधारने के लिए है या देश में राहुल गांधी का माहौल बनाने के लिए?
आप सबको मेरा नमस्कार। और यहाँ पर देश के युवा बैठे हैं और इस देश का सबसे ज्वलंत मुद्दा बिना पलक झपकाए मैं कह सकती हूँ बेरोजगारी है और महंगाई है, और उस पर चर्चा नहीं होती है। आप बेरोजगारी की बात करिएगा तो सरकार दूसरे आंकड़े देने लगती है, ठीकरा फोड़ने लगती है राज्य सरकारों के ऊपर। आप महंगाई की बात करिएगा तो सरकार के सांसद सदन में खड़े होकर कहते हैं हम तो फ्री फंड का खाना खिला रहे हैं। हार्वर्ड एजुकेटेड इनके एमपी कहते हैं महंगाई कहीं है ही नहीं। कल महंगाई की दर आई है 7.6% फूड इन्फ्लेशन है, 13% सब्जियों में आग लगी है, लेकिन उसके बारे में चर्चा नहीं होती है। bharat jodo yatra का पूरा मकसद और जो पूरा निर्णय लिया गया कि हम क्यों ये करना चाहते हैं, उसके तीन स्तंभ हैं, और अगर आपकी परमिशन हो तो मैं 20 सेकंड में बता देती हूं। मुझे ऐसा लगता है कि भारत जोड़ो इसलिए जरूरी है क्योंकि आज नौजवानों के हौसले टूट गए हैं, आज इस देश के सपने बिल्कुल टूटे हैं। आप पढ़ लिख लीजिए, आपके माता-पिता एक रोटी कम खाकर, और मैं, मैं ग्रामीण क्षेत्र से आती हूं, आपको पढ़ाते हैं लेकिन नौकरी नहीं है। आप महंगाई की बात करिए, सरकार कहती है महंगाई नहीं है, लहसुन प्याज हम नहीं खाते तो हम क्यों उसकी चिंता करें।
तो जो आर्थिक स्थिति टूटी है, जो नौकरी का, महंगाई का क्रम टूटा है, उसको जोड़ना है, उस हौसले को जोड़ना है। मुझे लगता है देश का जो ताना बाना है, चाहे वो आदिवासियों की बात हो, चाहे वो गरीबों की बात हो, चाहे वो निम्न मध्यम वर्ग की बात हो, चाहे वो दलितों की बात हो, चाहे वो संप्रदायों की बात हो, ये देश सदियों से एक साथ मिलकर रहा है। आखिर हम क्यों एक दूसरे के खून के प्यासे हो गए आज, ये जरूरी है समझना, और इससे किसको लाभ होता है।
ठीक है,
और अंत में मैं एक बात कहूंगी कि जिस तरह से संविधान के नियमों के तहत काम नहीं हो रहा है, उस पर यह देश जुड़ना चाहता है। मुझे लगता है मुद्दे बेरोजगारी और महंगाई है, बाकी सारी बातें बेमानी है। आप सड़कों पे निकल जाइए, लोगों से मिलिए, वो बार बार इसकी बात करते हैं, सरकार बात करने को तैयार नहीं है।
ठीक है मैम, आपने तीन बड़े विषय उठाए हैं, आपने महंगाई, बेरोजगारी एक बात की, और आपने जो बात आंकड़ों की कही वो बात इस तरह, मैं आपकी एक बात से सहमत हूं, आप एक आंकड़ा देंगे, दूसरी तरफ से दूसरा आंकड़ा आता है, तो इस बीच में जो है जनता ये सोचती है कि कौन सच बोल रहा है। दूसरा आपने कहा कि देश के अंदर खून के प्यासे हो गए लोग, ये गौरव जी उसी वक्त रिएक्ट करना चाहते थे, अब कीजिएगा। और तीसरा उन्होंने कहा जो राहुल जी कहते हैं देश की संस्थाओं पर कब्जा हो गया।
बिल्कुल, देखिए, क्योंकि ओपनिंग रिमार्क है, सबसे पहले ये कहूंगा कि जो दूसरों की निक्कर में आग लगा रहे थे, कल उनका ट्रांसफार्मर फूक गया और जो इनके गोवा के विधायक थे वो भारतीय जनता पार्टी में आ गए। आज जनता क्या कह रही है? जनता ये कह रही है इतनी नफरत मत फैलाओ। और राहुल गांधी से ये पूछना चाहते हैं, इन्होंने अभी बोला ना बेरोजगारी और महंगाई मुद्दा है। ये जॉर्ज पुनैया जो पादरी हैं, जो कहते हैं कि हिंदू जो है शक्ति भगवान, नहीं वो भगवान नहीं, हमारे भगवान भगवान है। ये बेरोजगारी और महंगाई पे बात कर रहे थे। आप मुझे बताइए, कहीं पे आग दिखा के आप क्या जोड़ रहे हैं भारत? असलियत क्या है? नरेंद्र मोदी जी ने 130 करोड़ भारतीयों को जोड़ दिया है। भारत आज मजबूत है। और अगर किसी का हौसला टूटा है तो वो आप जैसे नौजवानों का नहीं, हौसला टूटा है इक्यावन साल के एक नेता है जिनको ये कहते हैं युवा है, उनका हौसला टूटा हुआ है। मैं दूसरी बात कहूंगा, आंकड़ों पे कहनी चाहिए। इन्होंने पहला मुद्दा उठाया महंगाई का। देखिए, मैं ज्यादा दूर नहीं जाता हूं, ये आज की खबर है। और होलसेल प्राइस इंडेक्स आया 11 महीने में सबसे कम, मतलब काबू किया गया। औसतन मैं डेटा लेके आया हूं, मेरे हाथ में है, इनके समय में डबल डिजिट पे इन्फ्लेशन रेट था, डबल डिजिट में। 2008 में, 2008 में 9 दशमलव, 2009 में 12 दशमलव, 2010 में 10.5। ये तीन उदाहरण है, आगे भी 10 और 9 प्रतिशत। हमारे समय में 2014 में 5.8, 2018 में 3.43, अभी भी 7 दशमलव के आसपास है। अब 7 दशमलव ज्यादा है या 11, 12, 13 दशमलव ज्यादा है? दूसरी बात इन्होंने करी, कि आपने बेरोजगारी पैदा कर दी है। मैं पहले अपने आंकड़े देता हूं, एक सकारात्मक चर्चा युवाओं के साथ होनी चाहिए। मैं आपको बता रहा हूं, मुद्रा योजना से जो रोजगार के अवसर हैं, करीब 36 करोड़ ऐसे लाभार्थी हैं, अट्ठारह लाख साठ हजार करोड़ के उनको लोन दिए गए हैं। ईपीएफ डेटा 2021 का कहता है 1 करोड़ 20 लाख नई नौकरियां लगी। और मैं उत्तर प्रदेश के अभी चुनाव गए थे, बात कर लेते हैं वहां पे 5 लाख सरकारी नौकरी दी 5 साल में, 10 साल में जो पहले की सरकारें थी 2 लाख दे पाई थी।
जी,
अब मैं आता हूं इनके प्रदेशों पे, ये बेरोजगारी का आंकड़ा है और इसी कागज दिखा रहा हूं। जनता बड़ी समझदार है, जनता जानती है सत्य क्या है और सत्य के साथ खड़ी होगी। भारतीय जनता पार्टी शासित राज्य में गुजरात में बेरोजगारी दर 2.6, कर्नाटका में 3.5, मध्य प्रदेश में 2.6, महाराष्ट्र में 2.2, उत्तर प्रदेश में 3.9 और राजस्थान में 31.4, झारखंड में 17.3। आप बताइए, उत्तर प्रदेश से 8 गुना ज्यादा बेरोजगारी दर है राजस्थान में।
ठीक है गौरव जी,
और आप मुझे एक बस बात कंप्लीट कर लूं, आप बताइए, जैसे केंद्र सरकार रोजगार के साधन देती है, प्रदेश की सरकार क्या कर रही है?
चलें ठीक,
प्रदेश की सरकार कुछ नहीं करेगी। आप बताइए, बेरोजगारी पर राहुल गांधी राजस्थान जाते हैं और वहां हिंदू मुस्लिम करते हैं। राजस्थान का बेरोजगार लखनऊ में आता है कि प्रियंका वाड्रा गांधी लखनऊ में प्रचार करने आई हुई है, वहां पे उनसे बात हो जाएगी। और मैं एक ही बात कहूंगा, ये वो गाड़ी है जिसके चार पहिए तो दिखाई देते हैं सौरभ जी। लोग कहते हैं ये चार पहिए कौन से? वो कहते हैं प्रियंका वाड्रा, सोनिया गांधी, राहुल गांधी और रॉबर्ट वाड्रा। कहते हैं इंजन कहाँ है? कहते हैं इंजन तो चला गया, गुलाम नबी आजाद और बाकी लोग, और अभी इंजन हम ढूंढ रहे, जब आएगा तब गाड़ी चलने लगेगी।
चलिए, अच्छा ठीक है। आंकड़े आपने भी दिए, मुझे लगता है सुप्रिया जी के पास भी आंकड़े होंगे। इन्होंने कहा महंगाई, हाँ
नहीं, मैं आंकड़े के बारे में एक बात कर देती हूँ, एक मिनट मुझे बोल लेने दीजिए, बहुत बोला गया। लच्छेदार बातें कर कर हो सकता है आपको थोड़ी सुर्खियां मिल जाएं, देश की असलियत जानिए। आपने क्या कहा, आपके जमाने में महंगाई सिर्फ सेवन परसेंट है, हमारे जमाने में ज्यादा थी। ये तो पढ़े लिखे बच्चे हैं ना, ज्यादातर मीडिया के जर्नलिस्ट बनेंगे आगे चलकर। महंगाई क्या होती है? ग्रोथ माइनस महंगाई is the real rate of growth. आपके जमाने में ग्रोथ का क्या हाल है? क्यों लोग बेरोजगार हैं? क्यों आय घट गई है? और आय ऐसी वैसी नहीं घटी है, तिरासी प्रतिशत इस जनता की आय घटी है और इस देश में 142 बिलियनियर बने हैं। ये जो हम दो और हमारे दो की सरकार है ना, ये खाई इतनी बड़ी कर देगी कि अंततोगत्वा आप समझ ही नहीं पाएंगे कि गरीब आदमी करे क्या। आज एक आंकड़ा है और इस आंकड़े पर चर्चा होनी चाहिए। इस देश में हर घंटे हर दिन नहीं, हर घंटे पांच दैनिक मजदूर आत्महत्या करते हैं। क्यों कर रहे हैं वो आत्महत्या? वो बहुत खुश हैं, बड़ा विकास हो रहा है। और प्रत्यक्षम किम प्रमाणम, आपने बहुत विकास किया है, आपने बड़ी नौकरियां बना ली हैं, अच्छी बात है। तो आप चुनाव में शमशान, कब्रिस्तान, किसके कपड़े कैसे पहचाने जाएं, अस्सी बीस पर क्यों लड़ते हैं? आप चुनाव लड़िए रोजगार पर, आप चुनाव लड़िए महंगाई पर, आप चुनाव लड़िए विकास पर। विकास क्यों गुप्त हो जाता है जब आप चुनाव के माहौल में आते हैं?
मैं उत्तर दे दूं?
एक मिनट। दूसरा, मुझे एक इंपॉर्टेंट बात पूछनी है। आप कितने आंकड़े दे दीजिए, मैं कितने आंकड़े दे दूं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। यहां बैठे हुए ये लोग और आपका शो देखती हुई ये जनता एक सवाल पूछती है, आटा बाईस से चालीस कैसे हो गया, दूध पैंतीस से साठ कैसे हो गया, रसोई गैस चार सौ दस से बारह सौ कैसे हो गई, और पकौड़ा तलने का जो तेल कहते थे वो नब्बे से दो सौ बीस के पार कैसे हो गया। मैं पेट्रोल डीजल की तो बात ही नहीं कर रही हूं। और एक आंकड़ा और बता देती हूं, पिछले दस दिनों में कच्चे तेल का जो वैश्विक दाम होता है, जिसका यह हवाला देते थे कि इसलिए हमारा पेट्रोल डीजल का दाम बढ़ रहा है, एक सौ दस डॉलर प्रति बैरल था, वो गिरकर अट्ठासी डॉलर प्रति बैरल आ गया है। हमारे यहाँ दाम क्यों नहीं कम हो रहा है? और हर वक्त ठीकरा आप राज्य सरकारों पर फोड़िएगा। तो साढ़े आठ साल से आप झुंझुना बजाने के लिए बिठाए गए हैं क्या सरकार में?
अब मैं बोल लूं?
आप राहुल गांधी को कुछ कह लीजिए, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। आप कांग्रेस पार्टी पे कितना छीटाकशी करिए, हमें उससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता। आप इस देश की जनता के लिए क्या कर रहे हैं?
ठीक है,
अगर सब अच्छा है तो लोग बेरोजगार क्यों हैं, आत्महत्याएं क्यों हो रही हैं, क्यों लोग
चलिए अब मैं उत्तर दे दूं।
तो इनके सारे इनके सारे, सारे आंकड़े आप मानती हैं गलत हैं, फर्जी हैं, जो कुछ उन्होंने बताया आंकड़ों के नजरिए से बता रहे थे ना ये कि हमारा बेरोजगारी दर इनके राज्यों में कितनी है।
महंगाई से परेशान हैं? आंकड़ों के साथ खेल नहीं करना चाहिए। मैंने बताया ना, बेरोजगारी दर
चलिए अब मैं उत्तर दे दूं।
हम्म,
के आंकड़े से खेल नहीं करना चाहिए। महंगाई आप बता रहे हैं, ग्रोथ भी बताइए। आपका real rate of growth negative है,
अब मैं उत्तर दे रहा हूं भाई, मैं
अरे जी जी दीजिए, एक second, नहीं
और real rate
लेके आया हूं।
रुकिए गौरव, रुकिए।
of growth negative होने का मतलब है नौकरियां बन नहीं रही है, निवेश हो नहीं रहा। एक मिनट, और प्रत्यक्षम किम प्रमाणम, वित्त मंत्री निजी सेक्टर को बोल रही है आप अपनी हनुमान की शक्ति को पहचानिए। क्यों नहीं वो आपकी बात मान के निवेश कर रहे हैं?
अच्छा चलिए जवाब दीजिए।
क्योंकि वो निवेश करना नहीं चाहते हैं, उनको यकीन नहीं है आपकी पॉलिसीज
चलिए
ठीक है, जवाब दीजिए।
पर।
देखिए, सबसे पहले तो मैंने इनसे एक बात कही, मैंने कहा अगर भारत जोड़ना का अभियान है तो किसी की निक्कर में आग लगा के भारत को कैसे जोड़ोगे? जॉर्ज पुनैया जो कहते हैं अब हमारा धर्म बहुसंख्यक हो गया है, अब चिंता की बात नहीं है, तो बाकी लोगों का क्या है? इन्होंने कब्रिस्तान की बात करी, शमशान घाट की, मुझे अच्छा लगा। आपको मालूम है कब्रिस्तान का बजट है, शमशान घाट का नहीं है, ये अखिलेश यादव कहते थे। उन्हीं के साथ उसी इलेक्शन में पंचर साइकिल पे जाके बैठ गए थे राहुल गांधी। साइकिल भी गिरी, डंडा भी टूटा, चोट भी लगी कांग्रेस पार्टी को। सीटें कितनी आई थी आप बताइए? इस बार दो, पिछली बार सात। ये क्यों होता है? क्योंकि विश्वसनीयता नहीं है और आंकड़ों पे भी लेके नहीं आते हैं, लेकिन झूठ बोल जाते हैं। अब मैं आपको बताता हूं क्यों। इन्होंने कहा कि असली जो आंकड़े हैं वो ये है कि ग्रोथ, ग्रोथ में से इन्फ्लेशन निकालिए, वो नेट डिफरेंस है। बिल्कुल सही। अब मैं आपको आंकड़े देता हूं। दो हज़ार आठ में नेट ग्रोथ थी या कम हुआ था? माइनस सिक्स परसेंट। क्यों? जीडीपी थी तीन प्रतिशत और इन्फ्लेशन था नौ प्रतिशत। दो हज़ार नौ में minus four point four five percent, दो हज़ार दस में minus two point zero three percent. अब भाजपा पे आते हैं, और भी है, नेगेटिव ग्रोथ है। अच्छा किया इन्होंने ये बात बताई। अब मैं पॉजिटिव ग्रोथ बताता हूं कैसे होती है। आप देखिए 2015 में 8 परसेंट है जीडीपी ग्रोथ, इन्फ्लेशन है 4.9 परसेंट, पॉजिटिव 3.1, इनकी थी माइनस सिक्स माइनस फोर, मतलब 9-10 प्रतिशत का फर्क है। 2018 6.53 percent GDP growth, 3.43 percent inflation, 3.1 percent.
ठीक है
ये क्या दिखाता है? ये दिखाता है ग्रोथ पॉजिटिव हुई क्योंकि ईमानदार प्रधानमंत्री आया जिसको आपकी चिंता है, अपने वंश की चिंता नहीं है, अपने बच्चों की चिंता नहीं, उनके लिए आप जो है, देश जो है, वो सारे बच्चे उनके अपने बच्चे। इसलिए दूसरी बात इन्होंने करी पेट्रोल की। आपको आंकड़े दे दूं, सबसे महंगा पेट्रोल कहां है पूरे देश में, आपको पता है? श्री गंगानगर राजस्थान में 112 रुपए का रेट जो है आज का, एक सौ बारह रुपए सड़सठ पैसे आज का रेट लेके आया हूं। क्यों? क्योंकि पूरा वैट लगाएंगे हम, उसमें भी घपला करेंगे, हम लोगों को लूटेंगे और फिर आके कहेंगे अरे बड़ा महंगाई है। और उत्तर प्रदेश लखनऊ में छियानवे रुपए, नोएडा में छियानवे रुपए, बैंगलोर में 101 और मुंबई में 106। इनका हाँ,
गौरव जी, गौरव जी, मैं ठीक है, ठीक है, नहीं ग्रोथ और
सौरभ जी एक मिनट,
अब ये ये पेट्रोल
आपका ग्रोथ और महंगाई वाला जो माइनस प्लस वाला आंकड़ा वो मैं इनसे पूछ लूंगा एक मिनट।
ये गलत आंकड़ा है,
नहीं सब
नहीं, मैं आपने
एक मिनट, ये गलत
आप नहीं नहीं
हाँ
आंकड़ा है, एक मिनट सौरभ जी,
ठीक, सुप्रिया जी, सुप्रिया जी एक मिनट, नहीं
हाँ
मुझे एक बात कह,
सवाल, सवाल ये जो तेल का सवाल है मैं उस पर पूछने दीजिए।
सुनिए, अब अब तीसरी बात, एक बस बात और कह दूं, वो जरूरी है, उसके बाद आप चले आइएगा।
एक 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 सुनिए, आप बोल लीजिएगा, आप बोल लीजिएगा।
हाँ, इन्होंने तीसरा सीएनजी की बात करी, मैं एलपीजी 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 गैस की बात करी, मैं बताता हूं।
नहीं वैसे मैंने करी नहीं थी, आपने सोची मैंने करी थी।
आप याद करिए जब 1100 और 1200 रुपए सिलेंडर पहुंचा, रेणुका चौधरी मंत्री थी इनकी सरकार में, उनसे पूछा गया पत्रकार ने, सौरभ जी जैसा रहा होगा, उसने कहा ये बताइए 1200 का सिलेंडर है? कहते गरीब 1200 का सिलेंडर नहीं ले सकते क्या? अरे इसमें क्या है? मनमोहन सिंह जी से पूछा, उन्होंने कहा पैसे पेड़ों पे नहीं लगते हैं, हमें लगाना पड़ेगा।
अच्छा
और बारह सौ इकतालीस रुपए सबसे, एक मिनट,
गौरव जी, गौरव जी, गौरव जी ठीक है, गौरव जी ने अब आप दो बातों
सौरभ जी अब मैं जरा
सबसे
का जवाब दीजिए,
बोलना
महंगा गैस का
अब
चाहती हूँ, ये प्रवचन
सिलेंडर कब
जरा दो बातों का
बंद
रहा
जवाब। नहीं नहीं
करवाइए जरा।
इनकी सरकार में?
एक मिनट, एक मिनट, गौरव भाटिया जी, गौरव भाटिया जी, गौरव भाटिया जी, गौरव भाटिया जी,
एक जनवरी 2014, और आज उससे कम है। और तब भी यहां पे आके रोते गाते रहते हैं, अरे रोंदू बाबा कुछ तो ठीक हो जाओ, हर वक्त रोते रहोगे, कोई सकारात्मक बात नहीं करोगे क्या?
चलिए ठीक है, सुनिए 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 गौरव जी, गौरव जी सवाल सवाल सवाल। हाँ। अभी आपने
गौरव जी एक बार और मेरी ओर ऐसे उंगली करिए, एक मिनट, एक मिनट सौरभ जी, एक मिनट सौरभ जी, एक मिनट, नहीं मैंने पांच मिनट सुना, एक मिनट आप नहीं, मैंने पांच मिनट
नहीं, सुप्रिया जी एक मिनट, देखिए जो जो सवाल नहीं आपने सुना, मुझे सवाल भी तो पूछने दीजिए,
ये लड़े
सुना, एक मिनट,
एक मिनट रुकिए।
लड़े नहीं भाई, अरे
एक मिनट, एक मिनट,
अरे भाई आपने पेट्रोल पे सवाल पूछा था ना, आपने
भैया कुर्ते में आग ना लगा दे यार, फायर
एक मिनट,
पेट्रोल डीजल पे सवाल पूछा था,
एक्सटिंग्विशर है क्या भैया?
एक मिनट सौरभ जी,
उसका क्लैरिफिकेशन तो ले ले।
रखो रेडी, ये आग लगा देते हैं।
मुझे लगता है ये फेयर नहीं है, आपने पांच मिनट उनकी बात सुनी नहीं।
आपने जो प्रश्न पूछा उसी पर क्लैरिफिकेशन ले रहा हूं मैं।
एक मिनट, पहले मैं एक बात कहना चाहती हूँ, एक मिनट रुक जाइए।
क्या
आप फिर से मेरी ओर उंगली करिए। कितनी उंगलियां आपकी ओर पॉइंट करिए? आपने दस बार किया ना मेरी ओर उंगली, चार कर रही है, छोड़िए।
ये लीजिए, आपके राहुल गांधी की कितनी उंगलियां हैं बताइए? वो जब मोदी जी की तरफ करते हैं तो क्या अट्ठारह उंगलियां उनकी तरफ होती है, कितनी होती है?
एक चीज मैं यहां पर बोल लूं, एक मिनट, आपको लगता है कि आपकी ये बॉडी लैंग्वेज अच्छी है?
ऐसी बेकार की बातें करती है।
बहुत अच्छी बात है, ये बॉडी लैंग्वेज बहुत अच्छी है।
अब ये क्या तर्क आपकी कितनी उंगलियां, इनको ये नहीं पता कि कितनी उंगलियां बताइए, कितनी उंगलियां बताइए।
और ऐसे करिए और नाचिए, वहां से लेके वहां तक नाचिए, जाइए, स्टूडियो लंबा है, वहां तक नाचिए।
नहीं, ये कहां से आई है? जुपिटर से आई है क्या? कितनी उंगलियां भैया बता दो इनको।
सौरभ जी एक मुझे बात बताइए,
अच्छा चलिए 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 चलिए
अब ये तो राहुल गांधी जैसा प्रश्न पूछेंगी तो मैं उत्तर नहीं दे पाऊंगा ना कितनी उंगलियां।
सुप्रिया जी, आपको एक मिनट, एक, एक मिनट, आपको आपको गैस के
सी बात कर रहे।
अगर ये भद्रता से
सिलेंडर पर जवाब मिल गया।
अरे जो देखिए,
डिबेट होगा तो मैं करूंगी, मैं
मैं आपसे ये कह रहा हूं,
मैंने आप
बदतमीजी ना यहां करने आई हूं ना
मैं देखिए
यहां
सहूंगी।
देखिए
जनता क्या बदतमीजी, आंकड़े देना
अगर आप बदतमीजी करवाएंगे तो मैं बदतमीजी नहीं सहूंगी,
कोई बदतमीजी
बदतमीजी है?
तो नहीं कोई बदतमीजी ना करे।
करवा नहीं रहा है, आप दोनों को आपस में ही बात करनी है। मैं मैं इसे,
बिल्कुल,
मैं एक सवाल पूछना चाहती हूं, उसका
हाँ बोलिए,
आप
जवाब नहीं है तेल के साथ।
बोलिए,
पूछिए, आप पूछिए,
आपके रोजगार की चिंता नहीं है, लेकिन इस सरकार को रोजगार की चिंता है। अमित शाह के सुपुत्र श्री जय शाह जी के रोजगार की चिंता है।
ये लीजिए,
सुनिए, तीन साल वो बीसीसीआई के सेक्रेटरी बने, नियम के तहत उनको रिटायर हो जाना था, उनको रिटायर नहीं किया जाएगा, उनको तीन साल का कार्यकाल और दिया जाएगा बीसीसीआई का संविधान बदल के, लेकिन आपको चार साल की नौकरी के बाद तेईस साल में रिटायर कर दिया जाएगा।
ठीक ठीक है, मैं उत्तर देता हूं। हाँ
यह है सरकार की प्राथमिकता।
चलिए, मैं उत्तर दूं, मैं उत्तर देता हूं।
नहीं, आप उत्तर बाद में दीजिएगा, आपकी बड़ी सारी बातें मैंने सुनी।
एक मिनट,
हाँ आप बोलिए, बोलिए, गुस्सा मत होइए।
इन्होंने पेट्रोल डीजल पर बोला, ये कभी किसी सरकार की बात करेंगे, कभी किसी की करेंगे, ये नहीं बताएंगे कि सत्तर रुपए का पेट्रोल एक सौ पे कैसे बिक रहा है, पचपन का डीजल नब्बे के पार क्यों बिक रहा है, और ये नहीं बताएंगे कि जिन राज्यों को तीन रुपए बावन पैसा प्रति लीटर डीजल पे मिलता था दो हज़ार चौदह तक, आज उन राज्यों को सत्तावन पैसे मिल रहे हैं। और एक आंकड़ा और सुन लीजिए, उसका जवाब अगर दे सके तो दीजिएगा। टोटल टैक्स कलेक्शन जो सेंट्रल गवर्नमेंट की, मोदी सरकार की किटी में जाता है, ये टोटल टैक्स कलेक्शन की मैं बात कर रही हूं, वो 62.7 परसेंट है। जितना टैक्स कमाया जाता है उसका तिरसठ परसेंट लगभग मोदी जी की सरकार की किटी में जाता है। आपको पता है खर्चा कौन कर रहा है? टोटल खर्चा जो होता है राज्य सरकारें तिरसठ परसेंट कर रही हैं, 62.4 टू बी प्रिसाइज। पैसा आप ऐंठिएगा, पैसा आप रखिएगा, ठीकरा राज्यों के सर पे फोड़िएगा।
ये लीजिए, चलिए
छिहत्तर हजार करोड़ का बकाया आप जीएसटी पे रखिएगा, दाम जो है वो राज्य सरकारें कम कर लें।
ठीक है, ठीक है सुप्रिया जी, ठीक है।
और रोजगार की चिंता सिर्फ अमित शाह जी के पुत्र की ही नहीं, यहां पर बैठे हुए हर लड़के और लड़की की भी करनी शुरू कर
ठीक है,
मैं ये मैं मैं केवल इतना कह रहा हूं, हम
दीजिए। ये नहीं कर रहे हैं, उसका
अब मैं उत्तर दे दूं
लोग, अरे गौरव जी, गौरव जी और सुप्रिया जी, ठीक है, देखिए देखिए ये बात ठीक है, आप दोनों एक दूसरे के सवालों का जवाब देने आए हैं, लेकिन मुझे भी कुछ सवाल पूछने का हक है या
परिणाम है आज देश में बेरोजगारी है।
प्लीज, आप पूछिए।
नहीं है? और मैं ये चाह रहा हूं कि कम से कम विषय जंप ना करें,
बिल्कुल है,
हाँ
एक विषय पर हम आए तो बात कर लें। मैं इनसे क्रॉस क्वेश्चन करना चाह रहा था, चलिए ठीक है, आपने बोला उस बीच में ये पेट्रोल और डीजल को लेकर एक सवाल वाकई लोग जानना चाहते हैं,
बिल्कुल करिए।
बिल्कुल,
क्या ये वाकई डीरेगुलेट हो चुके हैं? क्या बिल्कुल बाजार भाव के अधीन है ये? क्योंकि बार बार हमने देखा है कि जब आपको सूट करता है तो ये दाम बढ़ने रुक जाते हैं, फिर अचानक से जब कुछ चुनाव हुआ आप खत्म हो जाता है तो फिर बढ़ना शुरू हो जाते हैं। तो ये सवाल मैं मानता हूं कि इसका जवाब मिलना चाहिए,
मैं आप नहीं, बिल्कुल मिलना चाहिए और मिलेगा भी सौरभ जी। सबसे पहले उनके जो सवाल है उसका उत्तर देके और आपके आपके सवाल का भी उत्तर दूंगा, ठीक।
इसका उत्तर दे दीजिए। हाँ
सबसे पहले देखिए, ऐसा नहीं होना चाहिए कि जनता के बीच में कोई बात रखे और तथ्यों पे गलत हो। मैं अधिवक्ता हूं, सर्वोच्च न्यायालय में प्रैक्टिस करता हूं। बीसीसीआई की इन्होंने बात करी, मैं चुनौती देके IndiaTV के मंच पे यह पूछना चाहता हूं, बीसीसीआई कौन सी सरकार कंट्रोल करती है यह बता दे, और अध्यक्ष चुनने का हक हो, हस्तक्षेप हो। और दूसरी बात, सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कल कि एक और टेन्योर मिलना चाहिए, उनके तत्वाधान में एक माम, अब आप देखिए, अब देखा आपने, देखा ना, अब आप बताइए सही कर रही हैं।
रोजगार की चिंता तो है अमित शाह जी के सुपुत्र की,
अभी इन्होंने एक शगुफा छोड़ा, जैसे ही इनका मुखौटा उतार के आप शांत, तो मैं पूछूंगा, अरे बच्चों से पूछेंगे तो वो बच्चे के बारे में क्या बोलेंगे बताइए।
तो लोग बोल रहे हैं शगुफा मैं क्या छोड़ी हूं, बच्चों से पूछ लीजिए, यहाँ पर जनता से पूछिए।
उनचास में से उनतालीस चुना, ये गलत बात है।
नहीं, बच्चों से पूछेगा तो वो फेंकू के बारे में क्या बोलेंगे? अगर आप बदतमीजी लगातार मेरे नेता को लेकर करिएगा तो मैं भी चुप नहीं रहूंगी ना।
देखिए सौरभ जी, सौरभ जी प्लीज, ये गलत है। क्या क्या गलत बात बोली मैंने?
चलिए ठीक है,
इन्होंने तीन टिप्पणियां राहुल गांधी पर कर दी, मैं तीनों बार चुप बैठी।
ये बीच में क्यों बोली बताइए? क्यों नहीं करूंगा?
उन्होंने इक्यावन साल का कहा, फिर उन्होंने बदतमीजी करी, फिर मैं घासाराम करने लगूं, फिर मैं फेंकू करने लगूं,
तो इक्यावन साल के नहीं है, ये गलत है। इक्यावन इक्यावन
चलिए अब आपने बोली
फिर मैं ये बातें
ये लीजिए,
लिया ना, आप बोली लिया ना आपने, चलिए ठीक है, अब एक
करने लगूं। ये क्या तरह की बातें करते हैं ये लोग?
दे, आप देखिए
एक करके एक एक करके बात कीजिए,
उनके सवालों का तो जवाब देना
सौरभ जी, मैं एक बात
ठीक है, बोलिए।
सीखिए,
बोलूंगा,
हाँ
सिर्फ अभद्रता और सिर्फ अपशब्द
हर प्रश्न का उत्तर मिलेगा, लेकिन बीच में ये जो बोलती हैं इनकी कमजोरी दिखाती है।
हाँ,
जैसे जैसे नहीं, अब मैं रुकूं, अब आप रुकिए, आपके प्रश्न का उत्तर दूंगा, ये वादा
चलिए आप बोलिए, आप बोलिए,
नहीं। आप रुक जाइए, सही कह रहे हैं आप, आप रुक जाइए, सही कह रहे हैं आप, सही कहा आपने।
है, लेकिन अपनी बात पूरी करके। जब प्रश्न पूछा जाए और जनता सुन रही है और जनता तय करेगी कि कौन सही है कौन गलत है, क्यों बीच में कूद के आ जाएंगी, बीच में बोलने लगेंगे? आपके समय में तो नहीं बोला हमने। मैं केवल ये कहूंगा बीसीसीआई में दो तथ्य बहुत जरूरी है। पहली बात, कोई सरकार की एजेंसी नहीं है। दूसरी बात, सर्वोच्च न्यायालय के आदेश के अनुसार कार्य हो रहा है। लेकिन यह बताइए
ठीक है।
इसको बना दीजिए बीसीसीआई का सेक्रेटरी,
कि
अच्छा मैम प्लीज प्लीज सुप्रिया जी ऐसे नहीं,
सरकारी नहीं तो बना दीजिए ना, बच्चे को
अब अब
सुप्रिया जी ऐसे नहीं, देखिए नहीं नहीं ठीक है ठीक है ठीक भाई, ये बात सही है
बना दीजिए। वो लड़की इतनी अच्छी लग रही है मुझे, बनाइए उसको सेक्रेटरी बीसीसीआई का,
मुझे सारे बच्चे इतने अच्छे लग रहे हैं,
ना कि
बना दीजिए उसको बीसीसीआई का सेक्रेटरी।
कांग्रेस पार्टी का अध्यक्ष बना दीजिए।
क्यों नहीं बीसीसीआई का सेक्रेटरी बना रहे हैं भाई?
क्यों नहीं बनाते भैया?
सरकारी तो है नहीं,
चौबीस साल से बनाइए।
देखिए
सरकारी तो है नहीं,
चलिए, मुझे बड़े अच्छे लग रहे हैं सारे बच्चे।
सवाल इतना है, आपने सवाल किया,
सरकारी तो है नहीं,
हाँ ये लीजिए, बदतमीजी करेंगे,
आपने सवाल किया, सुप्रीम कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने अपहोल्ड कर दिया उसको।
सरकारी तो है नहीं, बना दीजिए ना।
इनको पता नहीं है, है?
अच्छा अब ठीक है मैम, प्लीज मैम
अरे भैया,
क्या सुप्रीम कोर्ट ने क्या होल्ड किया है?
आगे बढ़ रहे।
आप संविधान चेंज करने के लिए सुप्रीम
राहुल गांधी हारता है
भाई आप किसी
कोर्ट गए थे,
यहां तो बच्चे
भी चीज को,
सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हाँ।
जीतते हैं, इनको बनाइए, गलत बात।
गौरव जी एक मिनट, किसी भी चीज को चुनौती देने के लिए सुप्रीम सर्वोच्च अदालत ही है ना।
गौरव जी ये डिबेट है, ड्रामा नहीं है, कॉमेडी सेंट्रल नहीं है, कपिल शर्मा का शो नहीं है, सौरभ शर्मा का शो है।
अच्छा सुनिए, नहीं वो वो राहुल गांधी करते हैं पोगो चैनल पे, शाम को पांच बजे देख
अच्छा चले
ये कपिल शर्मा का
लीजिएगा। हाँ
चले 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 चले,
शो नहीं है, सौरभ
नहीं, ये सब बातें मत
okay
Sharma का शो है।
करिए, ये तरीके गलत है।
okay okay sir ma'am
हाँ
कपिल शर्मा का शो नहीं है,
वापस आइए,
अब आपके सवाल का उत्तर,
सौरभ शर्मा का शो है।
वापस आइए, वापस
हाँ
कॉमेडी सेंट्रल में नहीं आए
आइए, वापस आइए, हो
देखिए
आप,
गई बात इसकी, चलिए हो गई बात।
बौखलाए नहीं, देखिए
कॉमेडी सेंट्रल में थोड़ी आए जो ऐसे रिएक्शन कर रहे हैं।
नहीं अच्छा मैम मैम मैम, आप आप पेट्रोल का दाम
लगी लगी थी आग लगाने निक्कर में और आग लग गई अपने दिल में, जली जा रही है। अरे भैया क्यों ऐसा कर रहे हो, शांति से डिबेट
बड़े घटिया शेर
मुद्दे पे, अच्छा
करेंगे
पढ़ रहे हैं, शेर तो
गौरव जी, गौरव जी,
प्लीज।
अच्छे पढ़िए,
हाँ
गौरव जी, अब थोड़ा गंभीर होकर के मुद्दों पे, मुद्दों पे बात
बड़े दो कौड़ी के शेर पढ़ रहे हैं यार, शेर तो
अरे
करिए,
अच्छे पढ़िए।
भैया, हाँ चलिए, एक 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 मिनट सुनिए, एक एक हाँ मैं आपके जो पेट्रोल डीजल का है मैं आपको बताता हूं।
मुद्दों मुद्दों पे, मुद्दों पे, ठीक। दो सवालों का जवाब दीजिए, दो सवाल का जवाब दीजिए, फिर आगे बढ़िए। हाँ हाँ,
जीएसटी लागू हुआ, पेट्रोल डीजल को जीएसटी के दायरे में लाया जा सकता है, ये लोग विरोध करते हैं। और मैंने आपको क्या बताया, सबसे महंगा पेट्रोल कहां है? राजस्थान में। वैट क्यों नहीं कम करते आप पूछिए ना। टैक्स तो दोनों लगते हैं ना, एक्साइज लगता है और वैट लगता है। आप टैक्स लेते भी रहेंगे, पेट्रोल का दाम बाकी प्रदेशों से ज्यादा रखेंगे। आप बताइए कहां छियानवे रुपए, कहां एक सौ बारह रुपए। और सवाल हमसे यह पूछा जा रहा है कि आप टैक्स लगाते। दूसरी बात, एक अब मैं अब मैं बता रहा हूं,
नहीं, वो कहते हैं भाई नहीं सुनिए, राज्य सरकार को उसका जीएसटी का बकाया आप देते नहीं हैं, सारा सारा बोझ टैक्स का डाल दिया राज्य के ऊपर, तो सरकार कहां से कमाएगी राज्य की सरकार?
अब सुनिए, एक तो ये गलत कहते हैं कि जीएसटी देते नहीं है, जीएसटी मिलता है, कुछ बकाया होता है। कोविड की महामारी चल रही थी, आप भी जानते हैं, वो भी पूरा किया। लेकिन एक बात बताइए, जो रुपया आता है ना, एक एक रुपया जनता के लिए लगता है। अस्सी करोड़ भारतीयों को राशन देना ढाई साल कोविड की महामारी में, आप दो सौ पंद्रह टीके लगते हैं, ये कहते थे दस साल में नहीं लगेंगे, और लगा के दिखाया कि नहीं मोदी जी ने?
चलिए ठीक है,
सुरक्षा कवच दिए। एक मिनट रुक जाइए। आज उसके बाद नौ करोड़ गैस के सिलेंडर दिए कि नहीं दिए बताइए? नौ करोड़ जल जो है नल में आया कि नहीं आया? ये सारे काम जो हो रहे हैं क्या दिखाते हैं कि जो हमारे लोग हैं उनको अगर जरूरत है तो सरकार खड़ी है, लेकिन अगर ये टैक्स कलेक्ट करते हैं तो वो घूम के कहां जाता है आपको मालूम है?
ओके ठीक है, मैं जवाब ले रहा हूं एक मिनट। ओके, जो जो कह रहे हैं कि जो कांग्रेस पार्टी आरोप लगाती है कि तेल की, गौरव जी एक मिनट, गौरव जी एक मिनट, कि महंगा महंगा तेल बेच बेचकर जो लाखों करोड़ रुपया सरकार ने कमाया, जो आप लोग कहते हैं, तो उन्होंने कहा किसी की जेब में थोड़ी जा रहा है, वो जनता की भलाई के लिए जा रहा है, वो जनता के लिए सड़कें बनाने के लिए जा रहा है, नल से पानी देने के लिए जा रहा है।
वो गांधी परिवार की तिजोरी में जाता है, घोटाला होता है। मोदी जी का मतलब है ईमानदारी से जनता की सेवा।
हर चीज का जवाब दे देती हूँ। इन्होंने शुरुआत करी राजस्थान के पेट्रोल के दाम से। मैं तो 10 दिन की बात करती हूँ। 10 दिन में कच्चा तेल 110 डॉलर बैरल से 88 डॉलर बैरल आया। हमें यह कहा जाता है हमारे यहाँ डीजल और पेट्रोल डीकंट्रोल्ड कमोडिटी है। क्यों नहीं कम हो रहा है, मैं ये जानना चाहती हूँ। 110 से 88 आ गया है, 12 इधर और 10 उधर, 22 डॉलर कम हुआ है कच्चा तेल। क्यों नहीं रोज रोज पैसा घटाया जा रहा है? पैसा बढ़ाते वक्त तो रोज रोज
यही सवाल पूछा मैंने आपसे,
नहीं तो मैंने आपको उत्तर दिया।
रोज बढ़ाया जाएगा। एक मिनट, अभी मैंने खत्म नहीं किया है।
बोलिए।
हाँ करिए करिए, चिल्लाइए नहीं,
इन्होंने 9 करोड़ सिलेंडर का हवाला दिया। ये ये नहीं बताते कि उसमें से साढ़े चार करोड़ सिलेंडर तो कभी रिफिल ही नहीं हुए, क्योंकि गैस के दाम आपने 1200 रुपए कर दिए हैं और सब्सिडी खत्म कर दी है। ये नहीं बताएंगे। तीसरी बात इन्होंने बोली, बोलते बोलते बहक कर ये बोल गए कि भाई मोदी जी टैक्स कलेक्ट कर रहे हैं। मोदी जी ने कितना टैक्स कलेक्ट किया सुन लीजिए, 27 लाख करोड़ पिछले साढ़े आठ सालों में सिर्फ एक्साइज से। और एक्साइज भी तीन तरीके की होती है, लोगों को सच बताना चाहिए।
पेट्रोल डीजल से केवल।
जी हाँ, पेट्रोल और डीजल पर जो एक्साइज लगती है वो बेसिक एक्साइज ड्यूटी होती है, स्पेशल एक्साइज ड्यूटी होती है और एडिशनल एक्साइज ड्यूटी होती है। जो बेसिक होती है वो राज्यों के साथ साझा होती है, डिविजिबल पूल में जाती है। जो स्पेशल और एडिशनल होती है वो केंद्र सरकार खुद रखती है। आपको पता है कौन कौन सी एक्साइज ड्यूटी बढ़ी है?
कहना क्या
सिर्फ स्पेशल और एडिशनल, सिर्फ सेस बढ़ाया गया है, जिससे कि सारा पैसा केंद्र सरकार के पास है। मैंने तो आंकड़े से बोला, तीन रुपए सत्तावन पैसे प्रति लीटर डीजल पर मिलता था 2014 से पहले राज्य सरकारों को। क्या कांग्रेस क्या भाजपा।
आज सत्तावन पैसे मिल रहा है। क्यों मिल रहा है? क्योंकि पैसा एक्चुअल रख रही है केंद्र सरकार। ये लोग बोलते बोलते बोल जाते हैं कि 80 करोड़ लोगों को आपने फ्री का खाना दिया। वही फ्री का खाना ना जो आपके सांसद बोल रहे थे फ्री फंड में खाना खिला रहा हूं, खाद्य सुरक्षा अधिनियम है। नहीं, ऐसे ना करिए, ये दिखाता है आपका दंभ और अहंकार।
अच्छा, आप ये भी नहीं कर सकते और ये चिल्ला भी सकती हैं। वाह वाह, क्या दोहरे मापदंड है, ये क्या बात हुई,
ये आपका दंभ और अहंकार दिखाता है कि सदन में खड़ा होकर एक चुना हुआ सांसद देश की जनता के लिए ये शब्द यूज करता है कि फ्री फंड का खाना हम खिला रहे हैं। भाजपा के कोष से आके वो खाना खिलाया जा रहा है, खाद्य सुरक्षा अधिनियम है, खाना खिलाया जा रहा है।
क्या तुक है।
और एक मिनट, अंत में मैं एक बात और कह देती हूं, जनता का थोड़ा सम्मान करना सीखिए। जनता सब समझती है। उत्तर प्रदेश का चुनाव खत्म हुआ, उत्तर प्रदेश में फ्री राशन मिलना बंद हो गया। अब सिर्फ अंत्योदय, अब सिर्फ अंत्योदय स्कीम वालों को मिलेगा, जो अभी तक लाभार्थी थे उनको नहीं मिलेगा।
गलत गलत कह रही है ये भी, तथ्यों पे गलत गलत
गलत क्या है? नोटिफिकेशन आया, गैजेट
बता रहा हूं, गलत तथ्य दे
नहीं, उसमें
आया।
रही है, ये तो हक है
वो
और एक चीज,
मेरा, गलत बोल।
वो तो वो तो वैसे भी कोविड काल की परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए शुरू की गई थी ना।
बिल्कुल मुझे उससे कोई आपत्ति नहीं है, तो उसको फिर यूज मत करिए ना, ये तो सरकारों का कर्तव्य है।
अच्छा, क्या नहीं यूज करें
क्या आप जो जिस, और एक एक
सौरभ जी, समय बराबर से दीजिए।
जी जी जी
रीजन और बता दूं, 27 करोड़ लोग, फिर से आंकड़ा सुनिएगा, 27 करोड़ लोगों को गरीबी की सीमा रेखा से ऊपर उठाया गया था 2004 से 2014 के हमारे कार्यकाल के
हाँ
ठीक है,
बीच में। 27 करोड़, 23 करोड़ लोग आज गरीबी की सीमा रेखा के नीचे वापस जा चुके हैं, इनकी नीतियों, इनकी हम दो हमारे दो के चलते।
बीपीएल के नीचे आ गए। चलिए ठीक है, जवाब दीजिए, इसके बाद कुछ आपके प्रश्न, कुछ जिनको पूछना है वो पहले से तैयार रहे,
देखिए, ऐसा है कि जब तथ्यों पे, बेरोजगारी पे अब बीच में बोलेंगी
22 डॉलर खत्म हुआ, वो नीचे क्यों नहीं आ रहा ये
जवाब ले लीजिए सुप्रिया जी,
तो फिर देखिए सौरभ जी
बता दीजिए।
उसके बाद।
प्लीज, हाँ सुनिए, बेरोजगारी पे आंकड़े दिए, महंगाई पे आंकड़े दिए, मैंने गैस सिलेंडर पे आंकड़े दिए, मैंने पेट्रोल पे आंकड़े दिए, इन्होंने एक भी तथ्य को ये नहीं कहा कि गलत आंकड़े दिए हैं।
रोज रोज कम क्यों नहीं हो रहा है पैसा?
मैंने जो सवाल पूछा उसका उत्तर नहीं मिला। अब मैं एक बड़ी बात करता हूं। बड़ी बात क्या है, भारत जोड़ो यात्रा पे ही बात हो रही है ना, ये सवाल नहीं पूछा जाएगा। आप बताइए, राहुल गांधी निकलते हैं और वो अपनी पार्टी को नहीं जोड़ पाते हैं, वो सारे विपक्ष को नहीं जोड़ पाते। मैं क्यों कह रहा हूं, नीतीश कुमार ने अपना अभियान चलाया हुआ है, अरविंद केजरीवाल कह रहे कांग्रेस खत्म हो गई है, और सब जानते हैं कि ये सारे मिल भी जाएं, जैसे महाठगबंधन कई बार बना, 2014 में भी बना, 2019 में भी बना, 2017 के उत्तर प्रदेश इलेक्शन में भी बना, ये कुछ बिगाड़ नहीं पाए। और इसकी वजह है, लोग ये देखते हैं कि जो हमारा नेता है वो हमारे लिए सोचता है कि नहीं, वो अपनी दिवाली जो है वो सेना के साथ बनाता है, इटली नहीं जाता है। वो ये देखते हैं कि जब वो लोकतंत्र के मंदिर के बाहर खड़ा होता है तो वो सर टेक देता है, ये नहीं कि जब जवानों को बुलेट प्रूफ जैकेट चाहिए होती है तो ये लोग वीवीआईपी चॉपर ऑर्डर कर रहे होते हैं। और मैं एक बात कह के अंत करूंगा, मोदी जी वो नेता हैं और इसीलिए उनका सम्मान है जब वो मुख्यमंत्री से प्रधानमंत्री बने, 22 लाख रुपए उनके अपने निजी थे, वहां पे जो सरकारी कर्मचारी थे उनकी बच्चियों के लिए दे के आए कि इनकी शिक्षा कराओ। और ये लूट खसोट करने वाले ये केवल जनता से लेते हैं, केवल ये बताते हैं कि वैक्सीन जो है ये खतरनाक है। इस नकारात्मक राजनीति को आज के ये जो बच्चे बैठे हैं, जो भविष्य हमारे देश का, इसी में से प्रधानमंत्री निकलेगा, वो कभी मोहर नहीं लगाएगी, इसीलिए वो भाजपा के साथ खड़े हुए।
सौरभ जी, मैं एक बात का जवाब देती हूं। इन्होंने कुछ शब्दों का प्रयोग किया, लूट खसोट करने वाले। असलियत भी पता होनी चाहिए। आज मैं एक चार कमरे के फ्लैट में रहती हूं। मुझे लगता है यहां पर कोई भी व्यक्ति से अगर बोला जाए कि आप अपना एक कमरा देश हित के नाम पर दे दीजिए, तो आप एक मिनट के लिए सोचिएगा कि इन लॉज भी रहते हैं, बच्चे हैं, हम हैं। कुछ लोग देंगे, कुछ लोग हो सकता है ना दें। मुझे नहीं पता यहां पर बैठे हुए कितने लोग देंगे। जिस लूट खसोट की बात यह करते हैं ना, चाहे आनंद भवन हो, चाहे स्वराज भवन हो, या इंदिरा जी ने अपने सारे जेवर 1971 की वॉर में राजकोष में डाल दिए थे, ये उस पार्टी से आते हैं।
Rahul Gandhi ने, Rahul Gandhi
एक मिनट चुप
एक
जेवर
रहिए, अब शांत रहिए और मेरी
मिनट,
कब से पहनने लगे?
बात सुनिए। इंदिरा गांधी का नाम सुना है आपने, जिसने पाकिस्तान के दो टुकड़े किए थे, नाम सुना है?
30-40 साल पीछे चली जाएंगे। अच्छा, मतलब राहुल गांधी की योग्यता बताने के लिए ये बता रही है कि इंदिरा
चुप रहिए अब आप। अगर ये बीच में बोलना
चले
गांधी ने क्या किया।
नहीं है तो
ठीक, गौरव जी
वाह
क्या है, बौखलाइए मत,
ओके, गौरव जी, गौरव जी
वाह, नहीं
बौखलाइए मत,
बीच एक एक करके, एक एक करके बात
ये कोई लॉजिक नहीं है ना। आप
बौखलाइए मत।
खत्म हो जाने देना,
मान लीजिए राहुल गांधी फेल है, मेरे को
आप बौखला क्यों जाते हैं?
आप बात खत्म हो जाने दीजिए।
कोई दिक्कत नहीं है, मुझे कोई दिक्कत नहीं।
जब तथ्य की बात करने लगो तो ये बौखला जाते हैं।
राहुल गांधी के बारे में दो खूबियां बता दीजिए जनता को, चलिए दो, ज्यादा भी नहीं, दो, हाँ दो
बता रही हूं, आगे बताती हूं, खूबी
गौरव
भी नहीं बता पाए।
बताती हूं।
इंदिरा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, अरे राहुल गांधी सांसद रहे, अमेठी से हार गए, दो खूबियां तो बता दीजिए।
जी प्लीज स्टॉप। अच्छा हो गया, हो गया गौरव जी, हो गया। गौरव जी, गौरव जी बीच में नहीं प्लीज, पूरा बात पूरी होने दीजिए।
हाँ नहीं तो ये पूछा नहीं जाएगा। आप बताइए, कहते हैं कि आप 50 पे चले गए, मैं बताऊं कैसे?
अरे आप पूछेगा अपनी बारी में पूछेगा ना, आप अपनी बारी में पूछिएगा।
एक मिनट, मैं, मैं बताऊं
नहीं ये ये ना, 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 ऐसे नहीं,
अगर आपको लगता है
अक्साई चिन दे
ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं,
डिबेट ऐसे होगा
हाँ
ऐसे नहीं।
तो मैं बोलने नहीं दूंगी,
ये समय, ये ये
चिल्ला क्यों रही है? तो फिर आप बताइए
ये बता दूं मैं आपको।
एक मिनट
मैं बोल रही थी ये
कहां पहुंच गई थी?
गौरव जी,
लगातार बदतमीजी
आ,
आप अपने समय
कर रहे हैं, मैं
आपके आ,
में, अपने समय में जवाब दीजिएगा ना,
डरती किसी से नहीं हूं, यहाँ पर बदतमीजी नहीं होने दूंगी।
मैं, मैं ये सवाल पूछ रहा हूं, ये जनता भी पूछे
ऐसे नहीं। इनका समय था बोलने का,
बदतमीजी कर रहे हैं।
राहुल गांधी की योग्यता के बारे में।
आप जनता से पूछिएगा अपने समय पे, अपने समय पे।
हाँ, धन्यवाद। हाँ
अब bharat jodo yatra पर आ जाते हैं।
हाँ
ऐसा बौखलाए, ऐसा घबराए कि अब बोराएंगे भी। पूछिए क्यों?
हाँ
सात दिन bharat jodo yatra को हो गए। भारतीय जनता पार्टी के होम मिनिस्टर, भारतीय जनता पार्टी के चीफ मिनिस्टर, भारतीय जनता पार्टी की मंत्री स्मृति ईरानी ऐसा बन गई है जैसे ट्रोल बन जाते हैं। बताती हूं क्यों। स्मृति जी कर्नाटक में गई, बोला राहुल गांधी जी आए थे कन्याकुमारी, विवेकानंद के मेमोरियल पर नहीं गए। सबने विजुअल्स देखे, उन्होंने परिक्रमा करी उस मेमोरियल की। क्यों झूठ बोला स्मृति ईरानी ने? देश से माफी कब मांगेंगी? होम मिनिस्टर गए राजस्थान, कैमरा वाले को बोलते ओ कैमरा वाले भैया कैमरा इधर मोड़ो, वहां पे पीछे कुर्सियां खाली पड़ी थी वो दिख जाती। खैर उनको भी टी शर्ट याद आई।
हम्म
हेमंत बिस्वा शर्मा असम के मुख्यमंत्री हैं, असम में क्या क्या हो रहा है ये तो भूल जाइए, वो ट्रोल जैसे बनकर वीडियो डाल रहे हैं। और भी सोच लीजिए, जो भाजपा के अधिकृत हैंडल हैं, इन बेचारों को ये समझ में नहीं आ रहा कि किस पर बात करें। तो पहले हुआ कहां सो रहे हैं, फिर हुआ क्या पहन रहे हैं, क्या खा रहे हैं, किससे मिल रहे हैं, फिर वही दुम की तरह आ गए धर्म पर। धर्म पर भी जब बात नहीं बनी तो इन्होंने
नहीं नहीं
चलिए अब मैं उत्तर दे
दुष्प्रचार
नहीं नहीं, एक सेकंड,
दूं।
शुरू कर दिया।
नहीं नहीं, धर्म एक, नहीं सुप्रिया जी, सुप्रिया जी इस बात नहीं, ठीक, इसका जवाब, इसका जवाब ये देंगे।
मैं पहले यह पूछना चाहती हूं, इनके लोग झूठ क्यों बोल रहे हैं, मैं ये जानना चाहती हूं।
नहीं लेकिन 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 मैं टी शर्ट की बात नहीं करता।
और एक मिनट, आप टी शर्ट पर आकर एक मिनट सौरभ जी, नहीं नहीं, इन्होंने पांच मिनट बोला, मुझे भी बोलने दीजिए।
नहीं, अरे मुझे भी तो आपसे कुछ
ये लीजिए, अच्छा
खैर चलिए, अब आपको मुझे से पूछना था जब मैं बोलने
पूछने का हक है, आपने
ये लीजिए, ये
लगती हूँ।
नहीं, ये, ये गलत
दस सेकंड बोल
मुझसे पूछा तो मैंने नहीं कहा।
बात है, ये गलत बात है, ये सब देख रहे हैं मैं किससे कितना पूछ रहा हूं।
लेने दीजिए, दस सेकंड बोल लेने दीजिए, फिर पूछिएगा।
बोलिए। अच्छा बोलिए।
आपने टी शर्ट की बात करी, अब वो टी शर्ट कितने की है क्या है उस चर्चा में भी नहीं पड़ूंगी। आप टी शर्ट की बात करेंगे, दस लाख का नरेंद्र दामोदर दास मोदी सूट आप पहनते हैं, डेढ़ लाख का, पौने दो लाख का चश्मा मायबाग का आप लगाते हैं, बारह करोड़ की गाड़ी में आप चलते हैं, अमित शाह जी गुच्ची का मफलर पहनते हैं, बर्बरी का मफलर पहनते हैं, इस
ठीक है,
ठीक है,
पर जाएगा।
ठीक है,
और एक मिनट,
मैं उत्तर दे दूं।
एक सेकेंड।
विप्लव देव की आज किसी ने मुझे फोटो भेजी, मैंने उसको ट्वीट भी नहीं किया, मुझे लगा ये सब चर्चा का मुद्दा नहीं है।
अच्छा अच्छा, एक मिनट,
लुई वुइटॉन की चप्पल पहन के बैठे हैं। अरे चर्चा का मुद्दा महंगाई
अच्छा चलिए ठीक,
चलिए अब मैं
और
नहीं
उत्तर दे दूं।
बेरोजगारी है।
नहीं नहीं, एक, एक, एक सेकेंड।
और राहुल गांधी के बारे में उन्होंने दो खूबियां पूछी थी।
हाँ
राहुल गांधी की तो यह खूबी है कि जिस दिन वो बोल देते हैं
अच्छा चलिए ये बता दीजिए।
हाँ,
आपके पैरों के तले से जमीन खिसक जाती है, आपकी सारी पार्टी ट्रोल बन जाती है, आपके मंत्री झूठ बोलने लगते हैं। आज आप एक एक्सप्लेनेशन दे दीजिए, स्मृति ईरानी इस देश से माफी कब मांगेंगी?
मैं उत्तर दे दूं।
स्मृति ईरानी जो गुजरात में रेपिस्ट रिहा हुए ग्यारह, उस पर एक शब्द क्यों नहीं बोलती हैं? क्यों नहीं प्रधानमंत्री बोलते हैं?
चलिए अब अब ये सौरभ जी उचित है, फिर आप बीच में बोलेंगे, आप कहेंगे कि बोल रहे,
लाल किले की प्राचीर से, एक मिनट, लाल किले की प्राचीर से प्रधानमंत्री महिला सुरक्षा की और महिला सम्मान की बात करते हैं, उसी दिन ग्यारह बलात्कारी रिहा होते हैं, क्यों नहीं बोलते?
सुप्रिया जी, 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 ठीक है, ठीक है। अब अच्छा सुप्रिया जी एक मिनट, सुप्रिया जी, सुप्रिया जी, ओके ओके, जवाब देंगे ये।
क्यों नहीं स्मृति ईरानी बोलती है? जाके कर्नाटक में झूठ बोलती है, माफी मांगे देश से।
मैंने आपसे केवल दो सवाल पूछने, आपसे पूछना चाहता था। इसी भारत जोड़ो यात्रा में आपने कहा राहुल जी के को ट्रोल करती है बीजेपी, ठीक है, ये तो मुद्दे ढूंढेंगे।
बिल्कुल पूछिए।
इन्होंने टी शर्ट का पहला मुद्दा उठाया, छोड़ दीजिए उसको। लेकिन वो जो प्रीस्ट पुनैया जी के साथ मुलाकात थी, उनका बैकग्राउंड क्या राहुल जी नहीं जानते थे?
वो नहीं बोलेंगे,
या चलिए अगर उनको नहीं मालूम था, कोई तो उनको पार्टी से मिलवाने लेकर गया था। वो व्यक्ति जो कहता है भारत माता के, के ऊपर नंगे पैर नहीं चलूंगा क्योंकि पैरों में बीमारी हो जाएगी, स्केबीज हो जाती है इसके ऊपर, ये ये बात कहने वाला व्यक्ति मिला राहुल जी से मिलवाने के लिए?
गंदे हो जाएंगे पैर,
मैं आपको एक बात बहुत क्लियरली बता देना चाहती हूँ, जिन प्रीस्ट की आप बात कर रहे हैं उन्होंने अपने इस वक्तव्य के लिए सार्वजनिक रूप से माफी मांगी है और ये डॉक्यूमेंटेड है, सब मीडिया ने दिखाया, सार्वजनिक रूप से माफी मांगी है।
याद नहीं,
मुझे ऐसा लगता है कि हम जिस लोकतंत्र से आते हैं, भारत की जो आत्मा है वो संवाद है।
हम्म,
भारत की जो आत्मा है वो वो आत्मा है जहां पर बुद्ध ने अंगुलीमाल से संवाद किया था।
तो गलत है ना सौरभ जी।
आप संवाद को तोड़कर एक व्यक्ति के मन की बात साढ़े आठ साल से सुन सुनकर देश तंग आ चुका है।
ठीक है,
देश कह रहा है हमारी बात सुनिए, हमारे मुद्दों पर
चलिए ठीक है, जवाब
चलिए
बहस कीजिए।
दीजिए गौरव जी, ठीक है जवाब दीजिए।
देखिए, सबसे पहले तो इन्होंने कहा झूठ बोल रही है। स्मृति जी का पूरा भाषण सुन लें, और मैं जानता हूं ये बात कि एक ही भारतीय राजनीति में ऐसा नेता है जिसने झूठ बोला है, और मैं प्रमाण एक वजह से लेके आता हूं, कांग्रेसियों का कुछ नहीं पता, कहें अरे नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है। सुप्रीम कोर्ट का ये ऑर्डर है। राहुल गांधी ने कहा था कि सर्वोच्च न्यायालय ने फटकार लगाई राफेल मामले में, धोखा हुआ है, वहां गड़बड़ी हुई है, माफी मांगी, टेंडर्ड एंड अनक्वालिफाइड अपॉलजी। कौन है ये जानते हैं ना?
वही इक्यावन साल का जिसकी बात मैं कर रहा हूं, इक्यावन साल कहता हूं इनको दर्द हो जाता है। ये क्या दिखाता है? अब ये ठीक है, बगल में देखिए भोपू चला दिया इन्होंने, राहुल गांधी आ गए क्या बगल में,
सुन के सुन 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 के।
स्मृति ईरानी को भोपू कह रहे हैं, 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 स्मृति ईरानी को भोपू कह रहे हैं।
बताइए। ये देखिए, हाँ तो आपके फोन को कहेंगे ना, क्यों नहीं कहेंगे बताइए, क्यों नहीं कहेंगे? सुनिए सुनिए, आ चलिए, आजा चलिए।
बड़ी गलत बात है भाई, अपनी सहकर्मी को ऐसे नहीं
अब अब एक बात
आप बोल रहे हैं, आप बोल
कहना चाहिए,
बताइए, ये ठीक है?
रहे हैं, ठीक,
अपनी सहकर्मी को ऐसे नहीं बोलना चाहिए।
हाँ अब देखा, हाँ
एक महिला है, उनको भोपू
आप बोलिए,
हाँ
कहना गलत है,
आप बोलिए, आप बोलिए, गौरव जी
हाँ हाँ
गलत।
बोलिए।
हाँ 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 देखिए एक सॉरी,
मैं इसकी कड़ी निंदा करती हूँ, मैं इसकी कड़ी निंदा करती हूँ। एक महिला को भोपू कहना गलत है, भोपू कहना गलत है एक महिला को।
अच्छा मैम हो गया, मैम प्लीज बोलिए, गौरव बोलिए, बोलिए गौरव।
हम्म ठीक है, अब मैं ऐसे क्यों बोलूं?
आपकी सहकर्मी हो सकता है आपकी ना पड़ती हो,
आपने अभी हाँ कि मुझे चुप कराया, आप वो बोल रही है वहीं खड़े, बोलिए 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 बोलिए, अरे ऐसे थोड़ी ना, अरे हाँ, आप शांत कराइए।
मैं उन्हें, अरे भाई लीजिए, मैं यहां खड़ा हो, मैं यहां खड़ा होकर उनसे कहता हूं मैडम प्लीज।
देखिए,
अपनी सहकर्मी को भोपू कहना ठीक है?
अरे आप ये बताइए,
अच्छा हो गया सुप्रिया जी, नहीं नहीं कहता हूं, इन्होंने इन्होंने भी नहीं कहा,
आप अपनी सहकर्मी को भोपू कहेंगे तो फिर इन्होंने क्यों कहा? माफी मांगे स्मृति ईरानी से, माफी मांगे। ये
अब मैं
इन्होंने भी नहीं कहा।
गलत बात,
बोल लूं?
अच्छा हो गया, हो गया
कड़ी निंदा करती हूँ, कड़ी निंदा।
हाँ, दूसरी बात देखिए, भोपू किसको कहा?
सुप्रिया जी प्लीज, हाँ बोलिए।
इनका फोन बज रहा है, भोपू इनको पता है, ये खुद भी भोपू ही है, इनको पता नहीं है क्या बोल रही है, बस बोलना है, टोकना है। दूसरी बात, मैं तो प्रमाण से बात कर रहा हूं ना, आप ये बताइए, इन्होंने कहा कि एक शांत करा लीजिए, अच्छा है ये, क्या ठीक है,
मैं फारसी पढ़ रही हूँ क्या यहाँ पर? आप प्रमाण से बात कर रहे थे, मैं तो सिर्फ ये पूछ रही हूँ।
सुप्रिया जी
देख लीजिए, हाँ
अपनी सहकर्मी को भोपू कहना गलत है।
समय ज्यादा नहीं रह गया वैसे भी, बोलिए
हाँ ठीक है। इन्होंने, मैंने कहा दो योग्यता बता दीजिए राहुल गांधी की, इन्होंने क्या कहा, उनकी योग्यता ये है वो बोलते हैं तो बाकी लोग बोलने लग जाते हैं, ये तो मुझे योग्यता समझ में नहीं, हो सकता है प्रवक्ता महोदय को समझ में आ जाए। मैं एक बात कहूंगा, ये क्या भारत जोड़ेंगे? जगदीश टाइटलर है ना, जगदीश टाइटलर चौरासी के दंगे, राजीव गांधी कहते हैं बड़ा पेड़ गिरता है धरती हिल जाती है, तीन चार हजार भारतीय अगर मार दिए गए तो क्या हुआ? उस जगदीश टाइटलर को ये दो हजार इक्कीस का दिल्ली प्रदेश कांग्रेस कमेटी में सम्मिलित किया सोनिया गांधी ने, प्रमाण के साथ लेके आया हूं। ये जोड़ेंगे भारत को? अरे ये तो नफरत फैलाने आए हैं, ये तो हिंदू मुस्लिम करने आए हैं, ये जाति धर्म देखते हैं, इनकी इतनी हिम्मत है कि कभी एकजुटता की बात कर ले। तीसरी बात मैं बताना चाहता हूं, देखिए इतनी चीजें ऐसी ऐतिहासिक हुई हैं तभी लोग कहते हैं मोदी है तो मुमकिन है। अनुच्छेद तीन सौ सत्तर संविधान पढ़िएगा आप लोग, पहला शब्द था अस्थाई, टेम्पररी, और नेहरू जी कहते थे घिसते घिसते घिस जाएगा, घिस नहीं पाया। मालूम है क्यों? वोट देख रहे थे कि मुसलमान है कि कोई और धर्म के हैं, लेकिन नरेंद्र मोदी जी, अमित शाह जी आए, अनुच्छेद तीन सौ सत्तर को हटा के फेंक दिया। वॉर मेमोरियल तीन दशक तक नहीं बना पाए, बना के दिखाया। जीएसटी तीन दशक तक लागू नहीं कर पाए, लागू करके दिखाई। वन रैंक वन पेंशन, इतने बड़े धोखेबाज है, पांच सौ करोड़ का बजट लास्ट में दो हज़ार चौदह में इंटरिम बजट में छोड़ा, लागू करके किसने दिखाया one rank one pension?
जी, ठीक है,
Modi ji ने। ये ऐतिहासिक कदम है जो मोदी जी उठा रहे हैं। और ये बात सच है कि जब भारत आगे बढ़ रहा है तो मातम केवल दो लोग मनाते हैं, एक कांग्रेस पार्टी और दूसरा पाकिस्तान।
चलिए ठीक है,
इन्होंने एक बात कही और उस बात का यहाँ पे उल्लेख करना जरूरी है, भारत जोड़ने की क्यों जरूरत है। प्रज्ञा ठाकुर का तो नाम आप सभी ने सुना होगा।
मध्य प्रदेश से सांसद हैं भारतीय जनता पार्टी की, उनके गोडसे जी के बारे में और महात्मा गांधी के बारे में क्या विचार है सबको पता है। यति नरसिंहानंद का भी नाम आपने सुना है, उन्होंने आपकी महिला सहकर्मियों के लिए क्या कहा है वो तो भूल ही जाइए, उन्होंने महात्मा गांधी के बारे में क्या कहा है उसको याद करिए। कालीचरण का नाम सबने सुना है, भाजपा का संरक्षण है, उन्होंने महात्मा गांधी को मां बहन की गालियां दी हैं। ये देश क्या ये बर्दाश्त करेगा? आपके लोग उन लोगों को फॉलो करते हैं, क्यों प्रधानमंत्री और गृह मंत्री ऐसे लोगों को फॉलो करते हैं जो महिलाओं को रेप की थ्रेट देते हैं, जो गांधी को अपशब्द कहते हैं? ये गांधी का देश है, यहां पर ये सहा नहीं जाएगा। पहली चीज। दूसरी चीज, मन से मैंने माफ नहीं कर पा रहा हूं प्रज्ञा ठाकुर को, निकाल बाहर करिए ना अपनी पार्टी से, डालिए जेल में यति नरसिंहानंद को।
आपने जगदीश टाइटलर को कर दिया, अभी प्रमाण दिया ना मैंने।
मैं ये जानना चाहती हूँ, अरे हमने नहीं किया तो आप तो करिए, छोड़िए।
आ, हमने नहीं दिया, हम नहीं करेंगे तुम कर देना।
और एक बात, इन्होंने
ये क्या बात? अरे मैं पूछ रहा हूं, जगदीश टाइटलर, सज्जन कुमार, सज्जन कुमार दोष सिद्ध, जेल की सलाखों के पीछे है, और उनको SoniaGandhi घर बुला के डिनर करवाती है, वो ठीक है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक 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 ठीक, ओके, ठीक है, चलिए ठीक है।
हम पे प्रश्न पूछ रहे हैं, पहले उत्तर दीजिए।
तो दोनों को सूट, दोनों को सूट कर रहा है ना,
मैं नहीं, बिल्कुल नहीं
प्रज्ञा ठाकुर
दोनों नहीं निकाल रहे, आपने
कर रहा, मैं आपको बताता हूं।
को डिनर कराना तो छोड़ दीजिए,
भी नहीं निकाला, इन्होंने भी नहीं निकाला।
प्रधानमंत्री जी ने बोला, एक मिनट सुनिए, मैं बोलूं, प्रधानमंत्री धीरे बोलिए, भोपू भोपू फिर बज रहा है, लाउड स्पीकर बैन करो, चिल्लाइए मत, चिल्लाने की आवश्यकता नहीं है, धीरे रखिए।
प्रज्ञा ठाकुर को अपने बगल में बिठाकर अपना सांसद बनाते हैं। क्या बात करते हैं ये लोग, गांधी को गाली देते हैं। चुप रहिए अब आप। और एक मिनट मैं आपको बता देती हूँ, एक मिनट रुक जाइए, एक बात सुन लीजिए। इन्होंने कहा हिंदू मुस्लिम, हिंदू मुस्लिम करके किसको फायदा होता है वो ये बोलेंगे।
सुनिए मेरी बात हो जाए, हाँ चलिए चलिए, आ
छलनी तो छलनी बोले वो सूप, सूप जिसमें बहत्तर छेद,
ठीक है,
चलिए ठीक है,
बहत्तर छेद वाले हमें बताएंगे कि हिंदू मुसलमान कौन करता है।
अब मैं उनके उनके बीच
और एक मिनट,
एक एक नहीं, मैं अपनी बात तीस सेकंड लूंगा
में चला जाऊं, दो तीन सवाल शॉर्ट में, शॉर्ट
नहीं आप
बस।
में,
नहीं बोल सकते,
हाँ सुनिए,
शॉर्ट में बोलिएगा, शॉर्ट में बोलिएगा।
आप यति नरसिंहानंद पे बोलेंगे, आप
क्या ये
कौन थे यहां पे जिनको पूछना था?
गोडसे मुर्दाबाद कहेंगे?
शांत चिल्ला क्यों रही है भाई, बौखलाई
कहिए गोडसे मुर्दाबाद, गोडसे
आपको
हुई है क्या?
मुर्दाबाद कहिए आप,
पूछना था?
सुनिए
आपको चैलेंज है, गोडसे
बस बोलिए, आप खड़े हो जाइए
अब सौरभ जी,
मुर्दाबाद कहिए, गोडसे मुर्दाबाद, गोडसे मुर्दाबाद कहिए,
अभी रुके जब मैं बोलूंगा।
अच्छा
कहिए गोडसे मुर्दाबाद कहिए, जोर से कहिए, हाथ उठा के कहिए गोडसे मुर्दाबाद।
चुप कराएंगे अगर अगर ये डिबेट का स्तर है, चुप करें, चुप
कहे भाई, ये कह पाएंगे? गोडसे मुर्दाबाद क्यों नहीं कह पा रहे?
चलिए ठीक,
करें, चुप कराइए,
गोडसे तो इस देश का पहला आतंकवादी था,
ओके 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 ओके
हाँ
गांधी की हत्या करी,
ओके,
आप चुप कराइए।
मुर्दाबाद क्यों नहीं कह पा रहे?
अच्छा ठीक, अच्छा सुप्रिया जी, समय इनका जा रहा है, अब समय इनका जा रहा है।
कहे मुर्दाबाद।
अब अब मैं अपनी बात कह लूं शालीनता से,
गोडसे मुर्दाबाद के बाद कहिए गोडसे मुर्दाबाद, कहिए
बोलिए
शांत करेंगे,
गोडसे मुर्दाबाद, कहिए गोडसे मुर्दाबाद, गोडसे
बोलिए बोलिए बोलिए।
कान पकड़ के माफी मांगेंगी, कान बोलिए, कान पकड़ के माफी मांगेगी अगर ये कान पकड़, आप चिल्ला क्यों रही है, मैं आपसे पूछो, कान पकड़ के माफी
मुर्दाबाद, गोडसे मुर्दाबाद कहिए, गोडसे मुर्दाबाद कहिए, कहिए गोडसे मुर्दाबाद, कहिए गोडसे मुर्दाबाद। नहीं कह पाएंगे,
ये कह रहे हैं
मांगेगी अगर मैं बोलूंगा?
नहीं कह पाएंगे
अगर बोल दिया तो,
हाँ अगर बोल दिया,
गोडसे मुर्दाबाद।
ये कह रहे हैं अगर बोल दिया
कह
कान पकड़ के
तो,
बोले, बोल कर दिखाए, बोल कर दिखाए, बोल कर दिखाए, गोडसे मुर्दाबाद बोल कर दिखाएंगे,
बोले बच्चों ये ठीक है कि नहीं है? अगर मैंने कहा तो ये कान पकड़ के माफी मांगेगी, सही है कि नहीं? बोले,
ये कह रहे हैं मैं बोल दूंगा,
नहीं कह पाएंगे।
ये लीजिए, कान पकड़ के माफी
बोलिए, कहिए, बोल कर दिखाए,
ये कह रहे हैं आप माफी
मांगेगी,
बोल कर
मांगेंगी,
बोलिए,
दिखाए, बोल कर दिखाए।
ये बोल देंगे तो आप माफी मांगेंगी।
अब नहीं बोलेंगे, हाँ ये लीजिए, देखा आपने, यही सच्चाई है इनकी।
मेरे प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी ने और राहुल गांधी जी ने माफी मांगी है। क्या बात करते हैं ये?
आपका आप पूछिए ना इनसे,
आप बोल,
बोलिए,
क्यों नहीं पूछ,
आप बोलिए,
बोलिए मुर्दाबाद, मुर्दाबाद बोलिए, हाथ उठाकर बोलिए गोडसे मुर्दाबाद,
नहीं आप पहले पूछिए, कान पकड़ के माफी मांगेगी, उसके बाद आरोप लगाया, मैं सिद्ध करूंगा।
आपको गोडसे मुर्दाबाद में, आपको गोडसे मुर्दाबाद बोलने में कोई कोई आपत्ति
बोलिए गोडसे मुर्दाबाद। नहीं बोल पाएंगे,
एक बात सुनिए पहले मेरी बात,
है? हाँ,
नहीं बोल पाएंगे।
एक बात सुनिए, चिल्लाए नहीं,
एक आतंकवादी का
एक minute madam madam
चिल्लाए नहीं,
मुर्दाबाद नहीं बोल पाएंगे ये लोग।
madam madam,
कोई चिल्लाने की आवश्यकता नहीं।
ये क्या बात करते हैं?
हाँ
ये बात करेंगे
मैं आपसे एक बात पूछ रहा हूं,
हाँ
देश की, ये बात करेंगे भारत की,
ये क्या है भाई, क्या
मैम, थोड़ा
इनका मूल्य ये है।
हो गया है?
सा थोड़ा सा रुक के, हाँ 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 रुके, उसी में बात हो रही
गोडसे मुर्दाबाद नहीं बोल पा रहे भाई, गजब है।
शांत कराइए।
है, उसी में बात हो रही है। हाँ
सुनिए, इन्होंने एक आरोप मुझ पे लगाया, इन्होंने कहा ये गोडसे,
आरोप नहीं लगाया, आग्रह किया, गोडसे मुर्दाबाद, जोर से
बोले मैम,
यार ये कौन है?
बोलिए।
सुप्रिया जी प्लीज, उसी पर बात कर रहे हैं।
देखिए, इन्होंने एक आरोप लगाया, इन्होंने कहा ये नहीं बोल पाएंगे, आग्रह नहीं होता है ये, इसको कहते हैं आरोप लगाना कि ये नहीं बोल पाएंगे।
ठीक है,
मैं आपके समक्ष ये पूछ रहा हूं, अगर मैं गोडसे मुर्दाबाद बोलूं यहीं पे मंच पे, सुनिए एक ये ये क्या बात हुई, ये क्यों
अगर क्या होता भाई, बोलिए, बोलना चाहिए,
कंप्लीट
बीच में बोल रहे हैं,
बोलना चाहिए, बोलिए।
उनकी पूरी बात सुन लीजिए ना एक मिनट।
ये क्यों बोल रहे हैं, ये क्यों बोल रहे हैं ऐसे?
हाँ, अगर आप बोलना चाहें, अगर आप बोल दें,
मैं अगर बोल दूंगा ये माफी मांगेगी कान पकड़ के, क्योंकि आरोप लगाया इन्होंने, इन्होंने कहा ये लीजिए, ये लीजिए, देखिए क्या है यार सौरभ, ये ठीक नहीं लगता।
मेरे प्रधानमंत्री ने, राहुल जी ने माफी मांगी है देश से कि क्या हुआ था सिख उसमें, क्या बात करते हैं ये?
लेकिन सुनिए, आप आप चुप कराइए इनको, फिर मैं एक बात बताता हूं, चुप कराइए, चिल्लाए नहीं, चिल्लाए नहीं।
प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी ने, सोनिया जी ने, राहुल जी ने माफी मांगी है, क्या बात करते हैं?
चलिए ठीक।
लेकिन ये गोडसे मुर्दाबाद नहीं बोल पाएंगे।
अब अब मेरे बच्चों आप देखो,
गोडसे मुर्दाबाद बोलिए पहले।
शांत होइए,
आपको एक बात बता देती हूँ, एक अग्रणी अखबार था,
अरे एक सेकेंड, अच्छा
देखा
एक
मैम, एक मैम मैम
ये नहीं
अग्रणी अखबार था
मैम मैम मैम
कंट्रोल में नहीं है, मैं बता रहा हूं, ये
जो गोडसे चलाते थे 1945 में।
एक सेकेंड,
कंट्रोल में नहीं है। राहुल गांधी की आत्मा आ गई
एक बच्चों को कहानी सुना देती हूँ,
अच्छा आप सुना दीजिएगा ना, ऐसे ऐसे मत कीजिए, ऐसे समय सब।
है, उड़ जाएगी इधर उधर।
गोडसे मुर्दाबाद नहीं बोल पा रहे,
अच्छा नहीं लग रहा भाई।
अरे भाई मैं इनके मुंह में घुस के तो बोलवा नहीं सकता मैम,
क्यों नहीं?
मैं सुनिए, आप मुझे,
देखिए
है?
आप इन्हें चुप कराइए ना, देखिए क्या मिलेगा आपको, आपको मिलेगा जो आपको मिलेगा, आप देखिए
इनका असली चार सौ विक्रोध चेहरा, गोडसे मुर्दाबाद नहीं बोल पाएंगे। बुलवाइए आप लोग,
हाँ
तो पहले चुप तो कराइए।
बुलवाइए इनसे गोडसे मुर्दाबाद
अच्छा, वो कह रहे, वो कह रहे हैं आप खामोशी से सुनिए, कुछ बड़ा बोलने वाले, कुछ
हाँ सुनिए,
बोलेंगे, मुर्दाबाद बोलेंगे,
बड़ा बोलने वाले हैं कह रहे हैं,
देखिए,
मुर्दाबाद बोलेंगे,
मुझे नहीं पता, सुनते हैं
अब आप सुनिए,
मुर्दाबाद बोलेंगे, मैं ताली बजाऊंगी, ये मैं आज प्रॉमिस कर रही हूँ।
आप, सुनेंगे तो। अच्छा वो कह रहे हैं मैं ताली बजाऊंगी, बोल देंगे तो मैं ताली बजाऊंगी।
आप मुर्दाबाद बोलिए, मैं ताली बजाऊंगी।
आप चुप करेंगे। देखिए भोपुओं के सामने मैं नहीं बोलता हूं, जो हम बोलते हैं तो लोग सुनते ही हैं, कोई कांग्रेस पार्टी का हेडक्वार्टर नहीं है, सब बोलते रहे।
अच्छा आप मौका दीजिए उनको बोलने का, नहीं बोल पाएंगे तो सब देखेंगे।
सुनिए, हाँ बिल्कुल, गोडसे मुर्दाबाद था, है और रहेगा भारत में। अब सुनिए, अब सुनिए, रुकिए, अब सुनिए, अब सुनिए, अब मैं दूसरी बात कहता हूं।
मैम ताली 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 ताली।
लेकिन बाबूलाल चौरसिया जो गोडसे को पूछता था मध्य प्रदेश में, उसको कांग्रेस ज्वाइन कराई हुई है, ऐसा क्यों है बताइए?
प्रज्ञा ठाकुर को सांसद क्यों बनाया हुआ है?
आप देखिए, एक मिनट, ये देखिए, आप ये बात अभी चिल्ला रहे हैं, देखिए ये गलत बात है, मैं अपनी बात पूरी कर लूं।
वो तो महात्मा गांधी पर गोली चलाने की प्रैक्टिस दिखाती थी ना, महात्मा गांधी पर गोली चलाने की, ये
मैंने एक तथ्य दिया, ये चिल्लाना ठीक नहीं है,
आपने इतनी बार कहा, उन्होंने
बात करेंगे।
ये चिल्ला, हाँ ये चिल्लाना ठीक नहीं है।
बोल दिया फिर।
अच्छा, बौखलाहट लगती है भाई, बौखलाहट लगती है।
ऐतिहासिक दिन है आज देश में, आज भाजपाई, क्योंकि ये विशुद्ध रूप से
सुनिए, ये गलत बात है,
हाँ
भाजपाई नहीं है, पहले सपा में होते
ये
अब हम अब हम
थे,
सौरभ जी, ये गलत।
अब हम टाइम लिमिट के ऊपर जा रहे हैं, प्लीज।
थोड़ी हो सकता है जाना है।
सौरभ जी, मैं केवल ये बात कहना चाहता हूं, बाबूलाल चौरसिया, आप सारे बच्चे गूगल पे चेक करिएगा, गोडसे भक्त, और उसको ज्वाइनिंग करा रही है मध्य प्रदेश कांग्रेस, वहां पे ही नहीं बोलेंगे, हमसे कह रहे हैं अरे हम तो सौ बार बोलेंगे।
अरे मध्य प्रदेश में
चलिए
अब दूसरी,
प्रज्ञा ठाकुर सांसद है,
अब जरा ऑडियंस के सवाल दो तीन
अरे
उनको निकाल फेंकिए पार्टी से, फिर हमें बताइएगा।
प्लीज। अपना नाम बताइए, नाम बताइए,
अरे अभी तो कान पकड़ के माफी
किसी ने नाम भी सुना है बाबूलाल
बोलिए, आप
मांगनी पड़ी, चुप हो
का?
नमस्ते सर,
बोलिए बोलिए।
जाइए।
हाँ
नमस्ते सर, नमस्ते मैम। मेरा सवाल बीजेपी के लिए है। मेरा यही एक सवाल है सर, आप लोगों ने जीएसटी एक ऐसा टैक्स बनाया था जो सर एसेंशियल आइटम्स पे नहीं लगेगा मोस्टली, लेकिन सर ये आ, क्या बोलते हैं, मिल्क आइटम्स पे लगा है and it has increase the prices.
हम्म,
What's the justification from your side?
बिल्कुल, धन्यवाद मेरे भाई। मैं आपको तथ्यों के आधार पर उत्तर दे देता हूं। जीएसटी आने से बहुत लाभ हुए, एक यूनिफॉर्म जो है कोड आया, और खाने के जो वस्तुएं होती हैं, ऐसा नहीं है कि वैट नहीं लगता था। पंजाब में इनकी सरकार थी, मैं आपको तथ्यों के आधार पर बता रहा हूं, इन्होंने कई सौ करोड़ रुपए वसूले। समाजवादी पार्टी की उत्तर प्रदेश में सरकार थी तब भी लग रहा था। लेकिन एक बात बता दूं, जो आ, खुले होंगे ना पदार्थ, जैसे दही है, इस पे टैक्स नहीं, पैकेज्ड प्रोडक्ट्स जो होंगे उन पे लगता है, और वो भी बहुत न्यूनतम जो दर है उस पे लग रहा है। वो क्यों लग रहा है? वो इसलिए लग रहा है कि जो हमारे छोटे व्यापारी हैं उनका लाभ हो, और जो बड़ी कंपनीज हैं जो पैकेज प्रोडक्ट भेजती है वो टैक्स दे। वो टैक्स एक एक रुपया आपके हित के लिए इस्तेमाल होता है। और जीएसटी काउंसिल में, जिसमें कांग्रेस भी हिस्सेदार थी, उन्होंने इसकी सिफारिश करी, इस पे मुहर भी लगाई है। ये भी तथ्य है, ऐसा नहीं है कोई हमारा अकेले का लिया हुआ फैसला है।
सौरभ जी, इसके बारे में मैं दो सेकंड की एक बात कह देना चाहती हूँ, क्योंकि यह झूठ बोला गया है।
चलिए बोलिए, शॉर्ट में बोलिए।
जो इन्होंने बोला ना कांग्रेस ने स्वीकृति दी थी, अशोक गहलोत जी ने और छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री बघेल जी ने लेटर लिख के दिखा दिया है मिनट्स ऑफ द मीटिंग की हमने आपत्ति करी थी। हमारे सर पे ठीकरा मत फोड़िए,
अरे
चलिए ठीक है, ओके।
आपने
अच्छा, एक वो, एक वो
रिकमेंडेटरी कमेटी कौन
टैक्स लगाया है,
उधर एक,
था उसमें बताइए।
आपने टैक्स लगाया है।
एक, एक यंग, एक, एक यंग लड़की उधर, हाँ बोलो।
सर एक्चुअली मैं दो चीज़ें पूछना चाहती हूँ मैम से। मैम पहली बात ये कि आपने जो भी चीज़ें बोली, बहुत सारी चीज़ें बोली, उसमें तथ्य और आंकड़े नहीं थे, पर सर ने सारी चीज़ों का जवाब दिया तथ्य और आंकड़ों के साथ, लेकिन आप फिर भी उनका विरोध किए जा रहे हैं।
Thank you
तो क्या हम ये मान लें कि अगर बीजेपी अगले दिन बोलेगी कि एप्पल खाना सेहत के लिए अच्छा होता है तो आप लोग बोल देंगे कि नहीं, जहर पीना ज़्यादा अच्छा होता है? और दूसरी बात ये कि आप भारत जोड़ने निकले हैं, हम सबने कश्मीर फाइल्स देखी है और वो देख के ही हमारा दिल दहल जाता है, तो पता नहीं रियलिटी क्या ही होगी। आप उसके आतंकवादी को बुला के सम्मानित करते हैं तो वो पार्टी भारत को कैसे जोड़ सकती है? ये वोट बैंक नहीं अपने लिए बटोर रही है तो और क्या कर रही है?
ओके
आपके सवाल का मैं जवाब जरूर दूंगी, क्योंकि मुझे नहीं पता आपने मेरी बातें सुनी थी कि नहीं। मैंने महंगाई पर तथ्य दिए, मैंने पेट्रोल डीजल प्राइसेस पे तथ्य दिए, मैंने बेरोजगारी पर तथ्य दिए, मैंने दैनिक मजदूरों की सुसाइड पे तथ्य दिए, मैंने यूपीए और एनडीए को, एक मिनट सुन
मैम।
नहीं बेटा, क्रॉस अब हो गया, क्रॉस क्वेश्चन नहीं, बैठ जाइए, बैठ जाइए।
लीजिए बाबा, थोड़ी सहिष्णुता आप दिखाइए। मैंने हर चीज पर तथ्य दिया, आपने कौन सा तथ्य नहीं सुना मुझे नहीं पता है। मुझे लगता है यहाँ बैठे हुए लोग शायद आपसे सहमति नहीं होंगे। मैंने हर चीज का तथ्य दिया, मैं कोई जबानी जमा खर्च करके यहाँ ड्रामा करने नहीं आई थी। आपने बोला कि आपने कश्मीर फाइल्स देखी है, अच्छा काम किया है। उस पिक्चर को प्रमोट करने में सारी भारतीय जनता पार्टी और पूरी सरकार लगी थी, लेकिन उसके बाद कश्मीरी पंडितों को चुन चुन के मारा जा रहा है। राहुल भट्ट का नाम सुना है आपने? एक शब्द निकला है मोदी सरकार या भाजपा के किसी नेता के मुंह से? कश्मीरी पंडितों को विरोध करते हुए दो महीने से ऊपर हो गया है। पहले उनको करंट लगे तारों से पीछे खदेड़ा गया, फिर उनके ऊपर लाठियां बरसाई गई।
Saurav ji,
पता है आपको इस बात का? क्यों नहीं कुछ किया जा रहा है? पिक्चर को प्रमोट करने के लिए पूरी सरकार लग जाएगी। जब मिस बाला और राहुल भट्ट जैसे लोगों को चुन चुन के कश्मीर में मारा जाएगा, कश्मीरी पंडितों को, अब तो सरकार चुप हो जाएगी।
मैं उत्तर देना
बेटा,
ठीक है मैम,
चाहता हूं प्लीज। सौरभ जी थर्टी सेकेंड्स।
व्हाट्सएप और Facebook की दुनिया से आगे एक असली दुनिया है, उसको जानने की
मेरी बहन ने जो कहा
ठीक है मैम, ओके।
कोशिश करिए।
उसी पे मैं कुछ कहना चाहता हूं।
और इसके बाद एक लास्ट क्वेश्चन होगा, आप बता दें कोई पूछना चाहता है तो, ओनली लास्ट।
हाँ, मैं, मेरी बहन ने एक बात कही, मैं पहले तो धन्यवाद देता हूं उसका, क्योंकि उसने कहा तथ्यों पे मैंने अपनी बात रखी। देखिए, कश्मीर की बात करी, अगर सच्चाई सामने आएगी, कश्मीर फाइल्स हो चाहे 84 राइट्स की फाइल हो, बिल्कुल भाजपा समर्थन करेगी। और फर्क क्या है, ये पिक्चर लाख शब्द कहती है। ये कौन है मालूम है? यासीन मलिक। ये आज जेल की सलाखों के पीछे सड़ रहा है। ये पूर्व प्रधानमंत्री के साथ हाथ मिला रहा है, कश्मीर नीति क्या होगी ये तय कर रहा है और अनुच्छेद 370 हटा के दिखाया ये एक बात। और अंत करूंगा एक प्रश्न पूछ के, सुप्रिया जी से पूछ लीजिएगा, मुझसे बुलवा रही थी। इन्होंने अनुच्छेद 370 हटाने का विरोध किया, ये आज कहेंगी कि वो वापस लाया जाएगा या नहीं, ये केवल बता दे मुझे, नीति की बात है, वापस लाया ना, लाएंगी या नहीं लाएंगी बताइए।
मैंने आपसे बोला ना, व्हाट्सएप और Facebook के आगे एक दुनिया है, उस दुनिया में सीडब्ल्यूसी हमारी हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग बॉडी है।
वैसे तो कभी सत्ता में आएंगी नहीं। ले लीजिए,
उसने साफ तौर से कहा है जम्मू एंड कश्मीर को फुल स्टेटहुड मिलना चाहिए।
मैं क्या पूछ रहा हूं, ये क्या कह रही है?
हमने बिल्कुल 370 वापस लाने की बात नहीं करी है।
मैं अनुच्छेद तीन सौ, अच्छा अब सुनिए अधीर रंजन, अब अब सुनिए, शांत हो जाइए, बीच में ना बोले सौरभ जी प्लीज, मैं याद
आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा। और एक मिनट, सवाल जरा पूछना चाहते हैं यशवंत शिंदे, अरे भाई एक मिनट रुक जाइए, आप बोल चुके।
नहीं नहीं, एक सेकंड, एक सेकंड, नहीं
दिला दूं इनको कुछ,
यशवंत शिंदे नाम का एक आरएसएस का प्रचारक है, उसने हमें आपको या आपको नहीं, कोर्ट में एफिडेविट देकर कहा है कि आरएसएस बम फोड़ती थी और दंगे कराती थी जिससे भाजपा को फायदा हो।
लीजिए।
क्यों पूरी सरकार चुप बैठी है?
नहीं नहीं, इनका सवाल
वो व्हाट्सएप
ये क्या, अब
दूसरा था सुप्रिया जी।
फॉरवर्ड में नहीं मिलेगा,
मैं एक चीज आपको बता दूं,
सुप्रिया, नहीं, अब मुझे देखिए एक लड़के का सवाल और लेना है,
इसलिए चुप बैठे हैं, इसलिए
हाँ प्लीज बोल ले लीजिए,
लेकिन लेकिन
चुप बैठे हैं।
कोई बात नहीं, चिल्लाए नहीं।
इनका स्टेटहुड पर सवाल नहीं था, इनका सवाल 370 पर था।
हमने उसे बोला है बिल्कुल वापस नहीं लाएंगे,
अधीर रंजन चौधरी ने संसद गलत बोल,
वो कह रहे नहीं लाएंगे, वो कह रही है नहीं लाएंगे।
एब्सोल्युटली उसने नहीं कहा है, बिल्कुल नहीं।
मैं इस डिबेट के बाद आज ही के दिन में ट्वीट करके आपको दिखाऊंगा कांग्रेस पार्टी का रेजोल्यूशन जिसमें इन्होंने कहा हम बहाल करेंगे अनुच्छेद
ऑल राइट,
Absolutely wrong, absolutely wrong,
370, मैं आज दिखाऊंगा और उसके बाद
चलिए अभी इस वक्त
absolutely wrong, absolutely wrong.
आप लोग इनसे पूछिएगा कि एक Show में आके झूठ,
हमने फुल स्टेटहुड
चलिए
और सुनिए सौरभ जी 10 सेकंड,
की बात करी है।
ओके, नहीं ma'am, sir sir
10 second, सिर्फ 10
Yashwant
sir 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 sir
second,
Shinde के
please, sir please,
चिल्लाए नहीं।
हलफनामे पर, उसके एफिडेविट पर चर्चा क्यों नहीं हो रही है?
सवाल पूछो, सवाल पूछो, लास्ट लास्ट क्वेश्चन, last question.
उसके बारे में कोई व्हाट्सएप आया आप में से किसी के पास? वो नहीं आएगा, क्योंकि असली दुनिया में यशवंत शिंदे बता रहा
आपका नाम क्या है? नाम क्या है आपका?
नमस्ते मैम, मेरा नाम जितेश है और मैं एक आईएचएस कॉलेज का छात्र हूँ।
है कि भाजपा दंगे फैलाती है।
मेरा एक बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन आपसे है। अगर आज मोदी जी 10 लाख का सूट या डेढ़ लाख का चश्मा पहनते हैं तो पूरा कांग्रेस बुखला जाता है, हर जगह ट्वीट मिलते हैं हमें, हर जगह ये बात मिलती है। पर राहुल गांधी जी ने अपने भारत जोड़ो यात्रा में विदेशी कंपनी बर्बेरी का इकतालीस हज़ार का टी शर्ट जो पहना, उस पर कांग्रेस पार्टी क्यों कुछ नहीं कहती?
माइबाक चश्मा जो मोदी जी पहनते हैं बेटा वो विदेशी है, जो गुच्ची का मफलर सत्तर हजार का पहनते हैं वो विदेशी है, जो बर्बरी का कोट पहनते हैं वो विदेशी है। आपके बता दूं, नहीं नहीं मैं आगे बता रही हूँ, उसने विदेशी के बारे में पूछा ना, वो विदेशी है।
बर्बरी की टी शर्ट जो है वो भारतीय है क्योंकि राहुल गांधी ने पहनी है। वाह क्या लॉजिक है भैया, गजा।
जिस गाड़ी में चलते हैं वो विदेशी गाड़ी है बारह करोड़ की। जो आठ हजार का विमान आया है वो मेड इन इंडिया नहीं है, वो यूरोप से मिलकर आया है।
लीजिए, मैं उत्तर देना चाहता हूं।
तो हम नहीं बौखलाए, बौखलाए ये क्योंकि इनको भारत जोड़ो यात्रा में कुछ मिल नहीं रहा था। किसने अपने ऑफिशियल हैंडल से ट्वीट करी राहुल जी की फोटो और कहा भारत देखो? भारत तो देख ही रहा है आपका चाल चरित्र और चेहरा,
चलिए मैं सौरभ जी प्लीज,
चलिए ठीक,
भारत तो देख ही रहा है कि कैसे आप लाखों का सूट पहनकर गरीबों
मैं अभी अपनी बात कह के अंत कर सकता हूं।
चलिए ठीक, चलिए ठीक, थोड़ा पंद्रह सेकंड के अंदर वाइंड अप करना पड़ेगा
की बात नहीं कर पाते हैं। तो आप भी बेटा थोड़ा तथ्य पे बात करिए ना, अच्छा रहेगा।
बिल्कुल, देखिए मैं केवल दो बातें कहना चाहता हूं।
मुझे।
सबसे पहले तो ये कहना चाहता हूं, ये शख्सियत होती है। 10 लाख का सूट पहना उसको
इनकी शख्सियत दस लाख की है, दूसरे आदमी की चालीस लाख की नहीं।
अच्छा लग
अच्छा मैम, अच्छा मैम,
वाह भाई
रहा है,
अच्छा मैम, प्लीज करिए।
गजब बात है।
हाँ बोलिए बोलिए बोलिए।
गजब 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 गजब, राहुल गांधी आ गए, गजब गजब गजब, अरे मिल जाएगी आज की दिहाड़ी, चुप हो जाइए।
अरे सौरभ शर्मा का शो है, कपिल शर्मा नहीं है, दिहाड़ी पर तुम काम करते हो, कभी सपा की दिहाड़ी पर और कभी भाजपा की दिहाड़ी पर।
आप बदतमीजी कर रही हैं, मिल गई, पचास पचास रुपए मिलेंगे आज। चलिए आप चुप करिए, बहुत देर से बदतमीजी कर रही है, अच्छा नहीं लगता, चुप करिए।
दिहाड़ी पर आप काम करते हैं, कभी सपा की और कभी भाजपा की।
अच्छा चलिए सौरभ जी, सौरभ जी ये तरीका नहीं है, ये गलत है, मैं बता
मैं दिहाड़ी पे काम नहीं करती हूँ, दिहाड़ी पर तुम्हारे जैसे थाली के बैंगन काम करते हैं। कभी सपा
अच्छा मैं मैं मैं
रहा
की दिहाड़ी और कभी भाजपा की
अच्छा ठीक है, हाँ बोलिए
हूँ।
दिहाड़ी।
बोलिए, कंक्लूड
हाँ
दिहाड़ी पर काम करने वाले मुझे
कीजिए, कंक्लूड कीजिए, कंक्लूड
देखिए,
ना बताएं,
कीजिए,
हाँ ये देख रहे हैं,
जो सपा की दिहाड़ी करते थे आज भाजपा की दिहाड़ी कर रहे हैं।
ठीक है, हो गया मैडम, बोलिए बोलिए जल्दी से, जल्दी से।
मर जाऊंगी लेकिन कांग्रेस के अलावा किसी का झंडा पकड़ के चलूंगी नहीं, ये बोल सकते हैं।
चुनाव लड़ी थी बेचारी, जमानत जब्त हो गई, पत्रकार रह के राजनीति कर रही थी, अरे पत्रकारिता को बेच दिया यार, ये तो सही नहीं है भाई, सही नहीं है ये।
अरे तुमने तो काउंसलर का चुनाव भी नहीं लड़ा, ग्राम प्रधानी का तो चुनाव लड़ लो। कभी सपा का झंडा कभी भाजपा का झंडा, गजब भैया ये शिद्दत है,
चलिए, अरे जमानत जब, मैं अपनी बात कहना चाहता हूं,
बोलिए,
ये भक्ति बड़ी
धन्यवाद।
जल्दी बोलना पड़ेगा आपको,
अलग है।
तो मैं ऐसे नहीं बोल सकता भाई,
कभी सपा का झंडा कभी
बोलिए। अच्छा
मैं इनके बीच में नहीं बोला
भाजपा का
मैडम खत्म कर रहे हैं बस, हम
इसीलिए।
झंडा, और
बोलिए।
हाँ
दिहाड़ी की बात ये करेंगे।
ओके,
ठीक है, हाँ चलिए चलिए सुनिए, मैं एक बात सिर्फ कहना चाहता हूं, ये शख्सियत होती है।
दिहाड़ी यहाँ पे कौन कमा रहा है वो सबको पता है और सबको दिख रहा है, मुझे मत बताइएगा यहाँ पर
दस लाख का सूट,
कि कभी सपा का झंडा पकड़ो कभी भाजपा का झंडा पकड़ो।
दस लाख का सूट
दस लाख का सूट पहना, उसकी ऑक्शन हुई, चार करोड़ का बिका और वो सारा डोनेट कर दिया।
वो पौने दो लाख के चश्मे का क्या हुआ?
और सुनिए सुनिए सुनिए, अब अब अब
वो तो अभी भी पहन के घूम रहे थे, माँ बाप का चश्मा था।
आपको बोलिए, कंप्लीट कर दीजिए, आवाज आ रही है।
चालीस हजार की टी शर्ट राहुल गांधी ने पहनी है, किसी आदमी को देंगे चालीस हजार रुपए साथ में भी देंगे, वो कहेगा नहीं लूंगा, भस्म
और नरेंद्र
चलिए ठीक है,
हो जाऊंगा। ये है राहुल
मोदी क्या कर
बहुत
गांधी, ये
रहे हैं, नरेंद्र
शुक्रिया, बहुत शुक्रिया
फर्क है।
मोदी क्या कर रहे हैं ये बताइए
ठीक है, चिल्लाइए मत,
सुप्रिया जी, गौरव
जरा।
चिल्लाइए मत,
आपका, आप सबका बहुत
सब तैर रहे हैं,
thank you,
बहुत धन्यवाद। अब राहुल गांधी की भारत जोड़ो
गंगा में और आप, आप करेंगे चालीस हजार की टी शर्ट।
चिल्लाइए मत।
यात्रा क्या रंग लाती है हम सब देखेंगे।
ये आपका दिमागी दिवालिया
बहुत धन्यवाद, Kurukshetra में आज इतना ही, बहुत शुक्रिया।
Thank you.